अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू dear students, welcome back to SKIE Classes and welcome again to NEET Finishing Touch Test Series 3.0. I am Irshad sir and this time I am going to discuss one more uh, chapter uh, from botany. Last last lecture में बेटा हमने डिस्कस किया था लिविंग वर्ल्ड, और लिविंग वर्ल्ड में हमने पूरी तरह से डिस्कस किया था कि किस तरह से आपको क्वेश्चंस देखने को मिल सकते हैं NEET 2024 में। और लिविंग वर्ल्ड में मैंने आपको बताया था कि कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो एनसीईआरटी नई एनसीईआरटी में नहीं है, लेकिन पुरानी एनसीईआरटी में थे, वो डिलीट हो गया, लेकिन एनटीए के सिलेबस में वो इंक्लूडेड था। वो मैंने लेक्चर के दौरान बीच में डिस्कस किया था कि किस तरह से आपको NEET 2024 के लिए प्रिपेयर करनी है आपकी अपनी एनसीईआरटी। ठीक, अभी जो हमारा आ, आ, आज के लेक्चर में जो हमारा चैप्टर चलेगा that is Biological Classification. Sequence में ही मैं आगे जाऊंगा। Biological Classification आपके 11th की बॉटनी का दूसरा चैप्टर है। आज बेटा हम डिस्कस करेंगे Biological Classification में। बिल्कुल उसी तरह से वही ट्रेंड होगा। हमारे सबसे पहले जो आएंगे NCERT line by line questions आएंगे, उसके बाद स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस आएंगे, उसके बाद हम डिस्कस करेंगे मैट्रिक्स टाइप क्वेश्चंस, और उसके बाद असर्शन एंड रीजन भी डिस्कस करेंगे। मेरे क्वेश्चंस में एक बात आपने देखी होगी, मैं बार बार ये बता रहा हूं, ये वो क्वेश्चंस हैं जो आपको किसी बुक से नहीं मिलते, किसी मॉड्यूल से नहीं मिलते, गूगल वगैरह पूरा कर ले कहीं से नहीं मिलता है, आपने लिविंग वर्ल्ड में ट्राई किया होगा, इधर भी शौक से ट्राई कर लीजिएगा इन क्वेश्चंस को, ये कहीं से निकलने वाले क्वेश्चन नहीं है, न्यू कॉम्बिनेशन है और आपको NEET में भी न्यू कॉम्बिनेशन ही देखने को मिलती है, इसलिए इन क्वेश्चंस के चांसेस बहुत ज्यादा रहते हैं कि आपको NEET में देखने को इस तरह से इस तरह के क्वेश्चंस मिल जाए। ठीक है, तो चलिए बेटा आपका ज्यादा टाइम जो है वो वेस्ट नहीं करेंगे, थोड़ा सा ओवरव्यू देंगे बेटा चैप्टर के बारे में। ठीक है, <coughs> चलिए हमारा जो आज का चैप्टर है that is Biological Classification. Biological Classification जो है ये 11th की बॉटनी का दूसरा चैप्टर है, मैं आपको पहले ही बताया। अभी जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस बेटा हम डिस्कस करेंगे इसमें that is 55। आज के इस सेशन में हम डिस्कस करेंगे 55 most important questions from Biological Classification, जो आपको या तो हूबहू NEET में आएंगे या फिर इन्हीं जैसे पैटर्न पे या इसी जैसे क्वेश्चंस जो हैं डायरेक्टली और इनडायरेक्टली आपको इंशाल्लाह देखने को मिलेंगे। ठीक है, हमारे पास जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं इन NEET 2024, एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस जो हैं आप 2 से 3 क्वेश्चंस इस चैप्टर से बेटा एक्सपेक्ट कर सकते हैं अपने NEET 2024 में। ठीक है, तो ये हमारा लेक्चर 2 होगा। ठीक, मैं फिर से बताऊंगा, बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं ये। ठीक, आपको बेसब्री से इन क्वेश्चंस का इंतजार था। जो बच्चे एक बार आ, एक अटेम्प्ट दे चुके हैं और आ, जो रीअपियर हो रहे हैं उनका बहुत ज़्यादा चांसेस होता है, उनको इन क्वेश्चंस की ज़्यादा कदर है। जो फ्रेशर्स हैं उनको भी इनकी बहुत ज़्यादा कदर इंशाल्लाह जल्दी आएगी। ठीक है, चलिए बेटा <coughs> आपका टाइम ज़ाया नहीं करेंगे, will move to question number 1। हमारा जो पहला क्वेश्चन है बेटा, ठीक, सबसे पहला आ, जो पार्ट हम ले रहे हैं बेटा एनसीईआरटी का, तो हम इधर डिस्कस करेंगे line by line NCERT questions. Line by line NCERT question सबसे पहले हम बेटा डिस्कस करेंगे। ठीक है, क्वेश्चन क्या है पहला, with respect to non scientific classifications, with respect to non scientific classifications which of the following is not correct.
देखिए क्लासिफिकेशंस जो हैं ये दो तरह की होती हैं, एक होती है साइंटिफिक क्लासिफिकेशन, दूसरी होती है नॉन साइंटिफिक क्लासिफिकेशन। मैं थोड़ा सा बेटा इधर समझा दूं। एक होती है बेटा साइंटिफिक क्लासिफिकेशन, साइंटिफिक क्लासिफिकेशन, और दूसरी होती है बेटा non scientific classification, non scientific, non scientific classification, ठीक है। एक साइंटिफिक क्लासिफिकेशन, दूसरी नॉन साइंटिफिक क्लासिफिकेशन। जो हम क्लासिफिकेशन यूजुअली पढ़ते हैं, whether it is two kingdom classification, three kingdom, four kingdom, five kingdom, three domains और सिक्स किंगडम, ये सारी की सारी क्लासिफिकेशंस जो है these are scientific classifications, they have a scientific base, ठीक है। और साइंटिफिक क्लासिफिकेशंस की शुरुआत जो है these were first attempted by, these were first attempted by, ये साइंटिफिक क्लासिफिकेशंस जो है these were first attempted by, these were first attempted by Aristotle, Linnaeus से पहले, ठीक है बेटा। एरिस्टोटल ने सबसे पहले साइंटिफिक क्लासिफिकेशंस का कंसेप्ट दिया, और इससे पहले हमारे पास नॉन साइंटिफिक क्लासिफिकेशंस थी। हमने पढ़ा है कि नॉन साइंटिफिक क्लासिफिकेशंस बेटा जो है they were not having a scientific base, ठीक है बेटा। अच्छा, नॉन साइंटिफिक क्लासिफिकेशन का क्या मतलब है, मैं आपको क्लास में समझाया हूं ऑफलाइन में, इधर फिर से समझा दूंगा। <coughs> नॉन साइंटिफिक क्लासिफिकेशंस से फॉर एग्जांपल आपने इनको अर्लियर क्लासिफिकेशंस भी बोलते हैं। आपने, अ, छोटे क्लासेस में पढ़ा होगा, ठीक, हम जब प्लांट्स को क्लासिफाई करते थे इनटू, आ, हम इनको बेटा क्लासिफाई करते थे into herbs, into shrubs and, sorry एक मिनट, नॉन साइंटिफिक क्लासिफिकेशन में हम प्लांट्स को क्लासिफाई करते थे into edible plants, into edible plants and poisonous plants, into edible plants and poisonous plants, ठीक है बेटा। इसी तरह से एनिमल्स को बेटा हम क्लासिफाई करते थे इनटू, आपने लोअर क्लास में पढ़ा होगा छोटे क्लासेस में, domestic animals and wild animals, wild animals. <coughs> हम ये क्लासिफिकेशन क्यों करते थे, नॉन साइंटिफिक क्लासिफिकेशन क्यों करते थे? नॉन साइंटिफिक क्लासिफिकेशन हम इसलिए करते थे क्योंकि हमें इनकी रिक्वायरमेंट होती थी, this was for our own need, for our own sake of convenience. हमने ऑर्गेनिजम्स को डिवाइड किया था into domestic and wild animals, animals को डिवाइड किया था। अब अब देख लीजिए, ये थोड़ा सा मैंने ओवरव्यू दे दिया, what is scientific classification, what is non scientific classification. हमें देखना है with respect to non scientific classification ये वाला, ठीक है। Which of the following is not correct, correct क्या नहीं है, दे वर डन इंस्टिंक्टिवली, ये करेक्ट है, ठीक है, पहली option. Were based on the need to use organisms for food, shelter and clothing. अभी मैं यही चीज आपको समझा रहा था, अपनी नीड के लिए देखिए हमें एनिमल से फायदा आता है, तो कौन से एनिमल को हम इस्तेमाल कर सकते हैं एज फूड, और कौन से एनिमल से हम आ, उनके जो खाल वगैरह है उसको इस्तेमाल कर सकते हैं क्लोथिंग के लिए। तो हमें वही तीन जो चीज़ें थी, से फॉर एग्जांपल हमारे पास क्या था, रोटी, कपड़ा और मकान, ठीक। तो ये हमारी बेसिक रिक्वायरमेंट्स थी, तो इन रिक्वायरमेंट्स की बेस पे भी हम इनको क्लासीफाई करते थे, ठीक है। तो वही चीज़ है, they were based on need to use organisms for food, shelter and clothing. तो ये भी सही है, इसीलिए तो करते थे non scientific classification. Were first proposed by Aristotle. बताओ नॉन, मैं अभी देखो एरिस्टोटल अभी लिखा ही है इधर, एरिस्टोटल ने सबसे पहले कौन सी क्लासिफिकेशन दी, साइंटिफिक। तो ये बता रहा है कि नॉन साइंटिफिक क्लासिफिकेशन सबसे पहले एरिस्टोटल ने दी, सही है कि गलत? ये गलत है, ठीक है बेटा, ये गलत है। इसके बाद were based on criteria that was non scientific. देखो ये किसी क्राइटेरिया पे बेस्ड थे, <coughs> ठीक है, एडिबल प्लांट्स, पॉइजनस प्लांट्स, ये कोई साइंटिफिक क्राइटेरिया नहीं है। डोमेस्टिक एनिमल्स, वाइल्ड एनिमल्स, ये कोई साइंटिफिक क्राइटेरिया नहीं है। So they were based on criteria that was non scientific, ये भी सही है। तो इसका गलत जो है statement that is they were first proposed by Aristotle, ऐसा कुछ नहीं, एरिस्टोटल जो है उसने सबसे पहले साइंटिफिक क्लासिफिकेशन दी और एरिस्टोटल से ही साइंटिफिक क्लासिफिकेशन शुरू हुई। नॉन साइंटिफिक क्लासिफिकेशन एरिस्टोटल से पहले चलती थी, तो ये वाला गलत है <coughs> और यही ऑप्शन इसकी करेक्ट ऑप्शन बेटा बनेगी, ठीक। So this is the correct option. चलिए बेटा दूसरा क्वेश्चन, दूसरे क्वेश्चन पे बेटा आ रहे हैं। Now the second, which of the following is not a drawback of two kingdom classification? Two kingdom classification के कुछ ड्रॉबैक्स हैं, आपको बताना है इनमें से कौन सा ऑप्शन ऐसा है जो टू किंगडम क्लासिफिकेशन का ड्रॉबैक नहीं है, यानी कि जो उसकी खामी नहीं है। पहला क्या लिखा है बेटा, पहला क्या लिखा है, include all plants and animals respectively. बताओ टू किंगडम क्लासिफिकेशन में सारे प्लांट्स और एनिमल्स जो तब तक थे वो पूरे के पूरे डिस्कस हो गए, ठीक है, सही है। टू किंगडम क्लासिफिकेशन असल में प्लांट और एनिमल्स के लिए ही बनाया गया, एक प्लांट किंगडम था, एक एनिमल किंगडम था, तो सारे के सारे प्लांट्स और एनिमल्स जो उस टाइम थे वो क्लासिफाई किए गए थे। ये इसका ड्रॉबैक नहीं है, ठीक है, असल में यही इसका सही ऑप्शन है, यही करेक्ट ऑप्शन है। लेकिन अब इन तीन ऑप्शंस को भी बेटा हम डिस्कस करेंगे, क्या ये वाकई में टू किंगडम क्लासिफिकेशन के ड्रॉबैक है या नहीं है। दूसरा क्या है, no difference between prokaryotes and eukaryotes, ठीक है। टू किंगडम क्लासिफिकेशन में कोई भी डिफरेंस नहीं है बिटवीन प्रोकैरियोट्स एंड यूकैरियोट्स, ठीक है। तो ये जो है ये स्टेटमेंट सही है, लेकिन ये भी सच है कि यही टू किंगडम क्लासिफिकेशन का ड्रॉबैक है। ये देख लीजिए, थोड़ा ट्विस्टेड क्वेश्चन है, ठीक है।
There is no difference between two between prokaryotes and eukaryotes. This is the drawback of two kingdom classification. तो ये टू किंगडम क्लासिफिकेशन का ड्रॉबैक है। मैं बेटा इधर लिखूं, this is the drawback of two kingdom classification, ठीक है। There is no difference between unicellular and multicellular organisms, ये भी बेटा ड्रॉबैक है टू किंगडम क्लासिफिकेशन का, ठीक है, ये भी ड्रॉबैक है। अच्छा, no difference between photosynthetic and non photosynthetic organisms, ये भी बेटा ड्रॉबैक है टू किंगडम क्लासिफिकेशन का, ये भी ड्रॉबैक है टू किंगडम क्लासिफिकेशन का, ठीक है। देखिए photosynthetic and non photosynthetic organisms, क्या मतलब है इसका? यानी कि हमने प्लांटे में एल्गी को, सॉरी प्लांटे में फंजे को भी इंक्लूड किया था। फंगस जो है टू किंगडम क्लासिफिकेशन में उसको प्लांटे में ही हम पढ़ते हैं, ठीक, तो ये इसकी खामी है, ठीक। तो अब मुझे बताओ कौन सा ऐसा स्टेटमेंट है जो टू किंगडम क्लासिफिकेशन का ड्रॉबैक नहीं है? वो ये वाला है पहला, और यही बेटा इसका करेक्ट ऑप्शन है। चलिए next, photosynthetic and chemosynthetic organisms are included in. देखिए हमारे पास अगर हम बात करेंगे बेटा न्यूट्रिशन की, अगर हम बात करेंगे किसकी, न्यूट्रिशन की, न्यूट्रिशन की, अगर हम न्यूट्रिशन देखेंगे बेटा किन का, मोनेरा का, मोनेरा का न्यूट्रिशन देखिए, मोनेरा में हमारे पास होते हैं बेटा बैक्टीरिया, मोनेरा में हमारे पास इंक्लूड होते हैं बेटा बैक्टीरिया। अगर हम इसका, आ, मोनेरा का न्यूट्रिशन देखें तो ये बैक्टीरिया जो है ये होते हैं बेटा ऑटोट्रॉफिक। क्या होते हैं? ऑटोट्रॉफिक। ये समझें, ये ऑटोट्रॉफिक होते हैं। और होते हैं बेटा ये हिटीरियोट्रॉफिक। ये बैक्टीरिया ऑटोट्रॉफिक भी होते हैं और ये बैक्टीरिया हिटीरियोट्रॉफिक भी होते हैं, ठीक है। लेकिन वास्ट मेजॉरिटी, मेजॉरिटी हिटीरियोट्रॉफिक ही होती है। मैं बेटा इधर लिखूं, वास्ट मेजॉरिटी जो बैक्टीरिया की है वो हिटीरियोट्रॉफिक ही होते हैं, ज्यादातर हिटीरियोट्रॉफिक ही होते हैं, लेकिन कुछ बैक्टीरिया ऑटोट्रॉफिक भी होते हैं। अगर ये ऑटोट्रॉफिक होंगे तो ये फिर से बेटा दो तरह के होंगे, ठीक है। एक होंगे बेटा फोटो ऑटोट्रॉफिक, फोटो ऑटोट्रॉफिक, और दूसरे होंगे बेटा कीमो ऑटोट्रॉफिक, ठीक है। फोटो ऑटोट्रॉफिक का मतलब है जो फोटोसिंथेसिस करते हैं, कीमो ऑटोट्रॉफिक का मतलब है <clears throat> जो केमिकल से अपना फूड बनाते हैं, कीमोसिंथेसिस करते हैं। तो ये दोनों के दोनों photosynthetic and chemosynthetic organisms are included in, they are included in kingdom Monera, ठीक है। किंगडम प्रोटिस्टा में, ठीक, दोनों के दोनों नहीं होते हैं, फोटो एंड कीमो। प्लांटे जो है ये सारे फोटोसिंथेटिक होते हैं, इनमें कीमोसिंथेटिक नहीं होते, ठीक है। बोथ वन एंड टू ये भी गलत ऑप्शन है, तो इसका सही ऑप्शन जो है दैट इज मोनेरा, ठीक है। चलिए बेटा next, which of the following kingdom in three domain system is divided into two domains. पहले समझे, हमारे पास सबसे पहले था टू किंगडम क्लासिफिकेशन, फिर थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन, फिर फोर किंगडम क्लासिफिकेशन, फिर five kingdom classification and ultimately six kingdom classification भी था। लेकिन सिक्स किंगडम क्लासिफिकेशन को मोर स्पेशली हम बोलते हैं बेटा थ्री डोमेन्स ऑफ लाइफ। मैं थोड़ा सा इधर पहले समझा दूं, हमारे पास बेटा होते हैं three domains of life, three domains of life. <clears throat> Three domains of life. ये तीन डोमेन हमारे पास बेटा क्या क्या होते हैं? एक हो गया आर्किया, ठीक है, दूसरा हो गया बेटा बैक्टीरिया, तीसरा हो गया बेटा यूकैरिया, ठीक है, थ्री डोमेन्स ऑफ लाइफ। अब देख लीजिए जो ये यूकैरिया है या यूकैरियोटा, इसमें हमारे पास अगर हम और सब क्लासेस देखेंगे, इसमें हमारे पास आता है बेटा प्रोटिस्टा, क्योंकि प्रोटिस्टा जो है ये भी यूकैरियोटिक है। इसमें आ जाएगा आपका बेटा फंजाई, क्योंकि ये भी यूकैरियोटिक है। इसमें आपका आ जाएगा बेटा प्लांटे, ये भी यूकैरियोटिक है। और इसमें आपका आ जाएगा एनिमेलिया, ये भी यूकैरियोटिक है। अब मुझे बताओ कौन सा किंगडम बच गया? चार आ गए, प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटे, एनिमेलिया। अब किंगडम कौन सा बच गया? हमारे पास किंगडम मोनेरा बच गया, मोनेरा, ठीक है, किंगडम मोनेरा। मोनेरा जो है इसको डिवाइड किया है इनटू आर्किया एंड बैक्टीरिया, ठीक। ये थ्री डोमेन्स ऑफ लाइफ है। अब समझो question, which of the following kingdom in three domain system is divided into two domains. देखो domain number one, domain number two, domain number three, three domains of life. ये कार्ल वोस ने दिया था, थ्री डोमेन्स ऑफ लाइफ। अब मसला यह है कि पांच किंगडम जो हमारे पास है, one two three four and five, हमारे पास पांच किंगडम है। इन पांच किंगडम में से कौन सा किंगडम ऐसा है जिसको थ्री डोमेन्स ऑफ लाइफ में डिवाइड किया है इनटू टू डोमेन्स? देखिए मोनेरा एक किंगडम है, इसको डिवाइड किया है इनटू आर्किया एंड बैक्टीरिया, तो इसको दो डोमेन्स में डिवाइड किया है। तो ये हमारा जो ऑप्शन है सही option, that is option number one, Monera. ठीक है बेटा, next, In earlier classification systems, bacteria, blue-green algae, fungi, mosses, ferns, gymnosperms and angiosperms. देखिए कौन कौन, याद रखें। Earlier classification systems, bacteria, blue green algae कितने हो गए? दो, जिसको साइनोबैक्टीरिया भी बोलते हैं। फंजाई तीन, मॉसेस चार, ये ब्रायोफाइट्स में आते हैं। फर्न्स ये टेरिडोफाइट्स में आते हैं। जिम्नोस्पर्म्स एंड एंजियोस्पर्म्स, यानी प्लांट सारे। देखिए एल्गी भी, फंजाई भी, ब्रायोफाइट्स, टेरिडोफाइट्स, जिम्नोस्पर्म्स और बैक्टीरिया भी, ये सारे के सारे जो है दे वर प्लेस्ड अंडर प्लांट्स। ये सारे के सारे जो है they were grouped into one group और हम इन सबको बोलते थे प्लांट्स। आज हमें पता है कि बैक्टीरिया प्लांट नहीं है, साइनोबैक्टीरिया या ब्लू ग्रीन एल्गी प्लांट नहीं है, बाद में इसको बाहर निकाला गया, लेकिन पहले प्लांट्स में ही सबको रखा था। अच्छा, all these organisms were united on the basis of, आपको बताना है कि ये सारे के सारे organisms, bacteria, blue green algae, fungi, mosses, ferns, gymnosperms, angiosperms, इनको प्लांट्स में रखा गया था, लेकिन किस बेस पे? ठीक है, व्हाट वर द बेसिस, इन सबको हमने ग्रुप क्यों किया था किंगडम प्लांटे में या प्लांट्स में क्यों रखा था? Presence of cell wall in their cells, क्या ये सही है?
प्रेजेंस ऑफ क्लोरोफिल, क्या इन सब में क्लोरोफिल है इसलिए रखा था। Presence of other photosynthetic pigments, बाकी फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स भी इनमें हैं तो सारे फोटोसिंथेसिस करते हैं इसलिए रखा था। लैक ऑफ लोकोमोशन, ये नहीं जाते हैं एक जगह से दूसरी जगह, जैसे प्लांट्स भी नहीं जाते एक जगह से दूसरी जगह, तो ये वाला सही ऑप्शन है। देखिए सब के सब आपको सही लगेंगे, लेकिन असल जो सही ऑप्शन है वो ये है, presence of cell wall in their cells. ठीक है, हर कोई, चाहे आप बैक्टीरिया ले ले, सेल वॉल इज प्रेजेंट, आप साइनोबैक्टीरिया ब्लू ग्रीन एल्गी ले ले, cell wall is present, fungi ले ले, cell wall is present, plants में तो ऑलरेडी होता है। तो हर किसी ऑर्गेनिज्म को प्लांट्स में रखा था on the basis of presence of cell wall. This is very important. तो हम बताएँगे कि किंगडम प्लांटे का सबसे बेसिक, बेसिक कैरेक्टर जिसपे हमने अर्लियर क्लासिफिकेशन सिस्टम्स में बहुत सारे ऑर्गेनिज्म्स को ग्रुप किया था अंडर किंगडम प्लांटे, सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टर क्या था याद रखेंगे बेटा आप, it is presence of cell wall in their cells. ठीक है, चलिए, which of the following lacks cell wall. आपको बताना है कि इनमें से कौन ऐसा है जिसको सेल वॉल नहीं होता है। देखो क्लोरेला जो है इसके पास भी सेल वॉल होता है, इसके पास भी सेल वॉल होता है। क्लेमेडोमोनास जो है इसके पास भी सेल वॉल होता है, सेल वॉल होता है। पैरामीशियम जो है इसके पास सेल वॉल नहीं होता है, it lacks cell wall, it lacks cell wall, क्योंकि ये एनिमेलिया से निकाला गया था फिर प्रोटिस्टा में रखा गया था, तो ये इसका सही ऑप्शन है बेटा, सिंपल। पैरामीशियम के पास सेल वॉल नहीं होता है, तो इसका ऑप्शन थ्री बनेगा सही ऑप्शन। इसके बाद next, which of the following, अच्छा अब आ जाएँगे हम बेटा आगे, हमारा नेक्स्ट जो इसमें सब टॉपिक होगा आपकी एनसीईआरटी में, लाइन बाय लाइन ही अभी डिस्कस कर रहा हूं, उसके बाद बाकी क्वेश्चंस भी आएँगे। Kingdom Monera, which of the following are the sole members of kingdom Monera. देखो किंगडम मोनेरा में sole means only members, which are the only members of kingdom Monera. क्या आर्की बैक्टीरिया आता है किंगडम मोनेरा में? You bacteria, अच्छा मुझे बता क्या सिर्फ किंगडम मोनेरा में आर्की बैक्टीरिया आता है और कुछ नहीं आता है? नहीं, गलत है। किंगडम मोनेरा में आर्की बैक्टीरिया आता है लेकिन सिर्फ आर्की बैक्टीरिया नहीं है, और भी कुछ है। क्या किंगडम मोनेरा में सिर्फ you bacteria है? यह भी गलत है। Eubacteria are members of kingdom Monera but they are not the only members. ठीक है, साइनोबैक्टीरिया भी होते हैं लेकिन they are not the only members. मैं बोलूँगा bacteria is the correct option. ठीक है, क्योंकि किंगडम मोनेरा में जो भी ऑर्गेनिज्म है वो पहले बैक्टीरिया होता है, तो bacteria is the sole member of kingdom Monera, ये सही ऑप्शन है इसका। ठीक है बेटा, चलिए आगे बढ़ लेते हैं। Which group shows most extensive metabolic diversity?
डाइवर्सिटी बहुत तरह की होती है, एक होती है मेटाबॉलिक डाइवर्सिटी, जिनका मेटाबॉलिज्म बहुत डाइवर्स। देखिए हमारा जो मेटाबॉलिक, अगर हम देखेंगे ह्यूमन बींग्स का मेटाबॉलिज्म, जिस तरह से एक ह्यूमन बीइंग में मेटाबॉलिज्म होता है उसी तरह से दूसरे में, तीसरे में metabolic reactions are almost same. लेकिन एक ऐसा ग्रुप है जिसके मेंबर्स के बीच में मेटाबॉलिक डाइवर्सिटी है और बहुत ज्यादा मेटाबॉलिक डाइवर्सिटी है, वो ग्रुप कौन है बेटा? वो आप याद रखेंगे, आँखें बंद के बंद करके, वो ग्रुप हमारे पास मोनीरा है, ठीक है। बैक्टीरिया में सबसे ज्यादा मोस्ट एक्सटेंसिव मेटाबॉलिक डाइवर्सिटी होती है, फंजाई प्रोटिस्टा में इतनी ज्यादा नहीं होती है। चलिए बेटा next, an organism is unicellular. देखिए बेटा एक ऑर्गेनिज्म है यूनिसेल्यूलर है, चलिए बेटा बनाया, एक सेल का बनाया, यूनिसेल्यूलर है या इस तरह से बनाऊँ, ठीक है। चलिए एक ऑर्गेनिज्म है हमारे पास यूनिसेल्यूलर है, मैं इस तरह बनाया बेटा, ये यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिज्म है हमारे पास, ठीक है। ये कॉलोनियल भी होता है, कॉलोनियल भी होते हैं, इस तरह से कॉलोनीज भी बेटा बनाते हैं, कॉलोनीज भी बनाते हैं। फिलामेंटस भी होते हैं, इस तरह से फिलामेंटस भी हो सकते हैं, ये फिलामेंटस हो गए, ठीक है। और ये फ्रेश वाटर में भी रहते हैं, मैरीन वाटर में भी रहते हैं, टेरेस्ट्रियल भी हो सकते हैं। देखिए ये हो गया उनका हैबिटेट, ठीक। ये यूनिसेल्यूलर भी हो सकते हैं, यूनिसेल्यूलर, ये कॉलोनीज भी बना सकते हैं, कॉलोनियल भी हो सकते हैं, ये फिलामेंटस भी हो सकते हैं, फिलामेंटस। और इनका अगर हम बेटा हैबिटेट देखेंगे, ये एक्वेटिक भी होते हैं और टेरेस्ट्रियल भी होते हैं, टेरेस्ट्रियल, ठीक है। और एक्वेटिक में दोनों हैबिटेट्स में रहते हैं, ये फ्रेश वाटर भी होते हैं और मरीन भी होते हैं। देखिए सारे कैरेक्टर्स दिए हुए हैं, ये one two three four five, पांच कैरेक्टर्स। आइडेंटिफाई द ऑर्गेनिज्म, आपको ये ऑर्गेनिज्म आइडेंटिफाई करना है, ये ऑर्गेनिज्म कौन है। ऐसा ऑर्गेनिज्म जो यूनिसेलुलर भी होते हैं और कुछ उसमें कॉलोनियल फॉर्म्स भी होते हैं, फिलामेंटस भी होते हैं, फ्रेश वाटर भी होता है, मरीन भी होता है, टेरेस्ट्रियल भी होता है। ये ऑर्गेनिज्म कौन होता है? ये ऑर्गेनिज्म होता है साइनोबैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया। ये सारे कैरेक्टर्स आप याद रखेंगे बेटा साइनोबैक्टीरिया में, ठीक है। आर्की बैक्टीरिया जो है वो इस तरह से नहीं रहते, ये प्रिमिटिव होते हैं, और स्लाइम मोल्ड जो है ये सैप्रोफिटिक होते हैं, they feed on decaying twigs, ठीक है। और प्रोटोजोन्स का डिफरेंट मोड होता है, तो साइनोबैक्टीरिया इसका सही ऑप्शन है। चलिए बेटा नेक्स्ट आगे बढ़ लेते हैं, ठीक।
Under unfavourable conditions bacteria reproduce by, देखिए अगर हम देखेंगे रिप्रोडक्शन इन बैक्टीरिया, हम देखेंगे बेटा reproduction in bacteria, reproduction in bacteria, ठीक है, बैक्टीरिया में किस तरह से रिप्रोडक्शन होता है, ठीक है। एक होता है हमारे पास बैक्टीरिया में यूजुअली बेटा होता है binary fission, binary fission, binary fission, ठीक है। और ये बाइनरी फिशन होता है यूजुअली ड्यूरिंग फेवरेबल कंडीशंस, और बैक्टीरिया सबसे ज्यादा बाइनरी फिशन से ही रिप्रोड्यूस करता है, ठीक है। और दूसरा होता है बेटा spore formation, second one is spore formation, second one is spore formation. और बैक्टीरिया स्पोर कब बनाता है? जब कंडीशंस फेवरेबल नहीं होंगी, अनफेवरेबल कंडीशंस में ये स्पोर बनाता है, याद रखिए बेटा, अनफेवरेबल कंडीशंस में बैक्टीरिया क्या बनाता है? स्पोर, ठीक। और तीसरा होता है बेटा bacterial conjugation, conjugation, bacterial conjugation जो है इसको हम बोलेंगे बेटा ये हो गया बैक्टीरिया का सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, और ये प्रिमिटिव टाइप होता है, यहां कोई नया ऑर्गेनिज्म नहीं बनता है, ठीक है। बैक्टीरिया जब बैक्टीरियल कंजुगेशन करता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है, तो इसमें नया ऑर्गेनिज्म नहीं बनता है, सिर्फ ट्रांसफर ऑफ जेनेटिक मटेरियल होता है, तो इससे ऑर्गेनिज्म नया बनता ही नहीं है। तो हमारे पास यूजुअली बैक्टीरिया जो है वो बाइनरी फिशन से रिप्रोडक्शन करते हैं और वो फेवरेबल कंडीशंस में है। अगर अनफेवरेबल कंडीशन है तो स्पोर बनाएगा। वही लिखा है इधर कि under unfavourable conditions bacteria reproduce by, it reproduce by spore formation of spores. Fission और, अ, बैक्टीरियल कंजुगेशन का मैंने समझाया, फिशन होता है फेवरेबल कंडीशन में और ये होता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, इसमें नया ऑर्गेनिज्म नहीं बनता है, प्रिमिटिव टाइप। चलिए बेटा नेक्स्ट, इसके बाद आ गया किंगडम प्रोटिस्टा, मोनेरा के बाद किंगडम प्रोटिस्टा से अब क्वेश्चंस है जो आपके एनसीईआरटी में। Members of kingdom protista are, देखिए ये बड़ा ट्विस्टेड क्वेश्चन है। एक्वेटिक होते हैं, एक्सक्लूसिवली एक्वेटिक होते हैं, प्राइमरीली एक्वेटिक होते हैं, ऑल ऑफ the above. अब देख लीजिए एक, अ, दो चीजें मैं आपको, ये तीनों चीजें पहले मैं आपको समझा दूं। एक होता है बेटा एक्वेटिक, एक्वेटिक वो होता है जो किधर रहे, वाटर में रहे, ठीक है। दूसरा हो गया exclusively aquatic, exclusively aquatic, exclusively aquatic, exclusively aquatic वो हो गया जो सिर्फ पानी में रहे और पानी के बाहर बिल्कुल भी ना रहे, ठीक है। तो हम लिखेंगे बेटा only in water, only in यानी वाटर के बगैर बिल्कुल भी ना रहे। और किंगडम प्रोटिस्टा के मेंबर्स अगर आप देखेंगे एक्वेटिक भी होते हैं लेकिन पानी से बाहर भी रहते हैं, तो इसका मतलब है ये वाला ऑप्शन गलत, ठीक है।
अच्छा ये वो ऑप्शन अभी है सही, ये इसका क्या हो जाएगा वो मैं बताऊंगा। और एक होता है बेटा प्राइमरीली एक्वेटिक, ये समझे पहले, primarily aquatic, primarily aquatic, primarily aquatic, primarily aquatic का मतलब है कि ये ओरिजिनेट हो गए, यानी पहले ये रहते थे पानी में, बाद में शिफ्ट हो गए टुवर्ड्स लैंड। समझ में आ रही बात? बाद में शिफ्ट हो गए टुवर्ड्स लैंड, यानी ओरिजिनेट पानी में हो गए, ठीक, बाद में शिफ्ट हो गए टुवर्ड्स लैंड। तो सबसे पहले ये पानी में रहते थे, उसको बोलते हैं प्राइमरीली एक्वेटिक। ये सही ऑप्शन है क्योंकि जो हमारे पास प्रोटिस्टा है ये प्राइमरीली एक्वेटिक थे, ठीक है। अगर, अगर ये प्राइमरीली एक्वेटिक थे तो इसका मतलब है ये टेरेस्ट्रियल भी हो सकते हैं, डेफिनेटली हो सकते हैं। तो ये वाला ऑप्शन भी गलत हो जाएगा, क्योंकि अगर मैं कहूंगा कि members of protista are aquatic तो ये गलत है, क्योंकि वो टेरेस्ट्रियल भी होते हैं, ठीक है। तो अब देख लीजिए primarily aquatic most appropriate option है और सबसे इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, ठीक है बेटा। तो इसका थोड़ा सा मैंने ऑप्शन जो है ना बड़े ट्विस्टेड ऑप्शन है, इस तरह से आप कंफ्यूज हो सकते हैं। प्राइमरीली एक्वेटिक, अ, जो है it is the correct option, all of the above नहीं आएगा। चलिए बेटा next, sexual reproduction in protists include sexual, अच्छा अभी मैं बताया था आपको सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन बैक्टीरिया, ठीक है, और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन बैक्टीरिया को हमने बताया था कंजुगेशन। मैं थोड़ा सा फिर बताऊंगा बेटा, कंजुगेशन, ठीक है। कंजुगेशन में बैक्टीरिया क्या करता है, ये एक बैक्टीरिया है, ये दूसरा बैक्टीरिया है। अगर ये मेल हम, अ, डिजिग्नेट करेंगे, ये फीमेल डिजिग्नेट करेंगे, तो इसके पास इस तरह से पिल्लाई होती है, ठीक है। तो ये मेल जो है अपना जेनेटिक मटेरियल इस पिल्ले के थ्रू फीमेल में डाल देता है, ठीक है। तो अब देखें ना इधर सेल फ्यूजन हो गया, ना इधर जाइगोट बना, इधर कुछ भी नहीं बनता है, ऑर्गेनिज्म नया बनता ही नहीं है। ये होगी बैक्टीरिया की बात। लेकिन अगर हम बात करेंगे बेटा प्रोटिस्ट्स की, अगर हम बेटा बात करेंगे किसकी, प्रोटिस्ट्स की, प्रोटिस्ट्स की बात करेंगे। जब प्रोटिस्टा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं, इनमें सेल सेल फ्यूजन भी होता है, इनमें जाइगोट फॉर्मेशन भी होता है। याद रखिए स्पोर फॉर्मेशन इधर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के साथ रिलेटेड नहीं है, तो ये दोनों होते हैं, इसलिए फोर्थ ऑप्शन इसका सही करेक्ट ऑप्शन है, बोथ वन एंड टू जो है this is the correct option, ठीक है। यानी अगर हम देखेंगे प्रोटिस्टा में जब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है तो प्रोटिस्टा में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के दौरान सेल फ्यूजन भी होता है और जाइगोट फॉर्मेशन भी होता है। पहले सेल सेल फ्यूजन फिर जाइगोट भी बनता है, अच्छी तरह से वेल डेवलप्ड सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है प्रोटिस्टा में। चलिए बेटा नेक्स्ट, क्राइसोफाइट्स। प्रोटिस्टा में क्राइसोफाइट्स जो हैं इसमें कौन कौन इंक्लूड है, डायटम्स भी आते हैं क्राइसोफाइट्स में, गोल्डन एल्गी भी आते हैं, डेस्माइड्स भी आते हैं। इसका मतलब है ऑल ऑफ द अबो इसका सही ऑप्शन है, ठीक है, सारे के सारे इंक्लूडेड है ये किसमें, क्राइसोफाइट्स में। चलिए नेक्स्ट, ये मैंने पहले line by line NCERT questions दिए हैं, आपको बड़े इजी लगते होंगे, ठीक, लेकिन है ये वो वाले क्वेश्चंस जो आपने अभी देखे नहीं है, ठीक है, इस तरह से नहीं देखी ये कॉम्बिनेशन। अभी इसमें स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस भी बहुत सारे हैं, मैट्रिक्स टाइप क्वेश्चंस भी बहुत सारे हैं, और इसी तरह से हमारे पास असर्शन रीजन क्वेश्चंस भी इसमें बहुत सारे हैं। चलिए The cell walls form two thin overlapping shells which fit together as in a soap box. Identify the organism. एक ऑर्गेनिज्म ऐसा है जिसमें सेल वॉल्स जो हैं वो बिल्कुल इस तरह से एक दूसरे के साथ फिट हो जाते हैं जैसे हमारे पास सोप बॉक्स होता है, नीचे एक बॉक्स ऊपर दूसरा रख लिया, जैसे घर में होता है आपको सोप बॉक्स। मैं थोड़ा सा डायग्रामेटिकली दिखाऊंगा, ठीक है। ये हमारे पास बेटा इस तरह से ये बनाते हैं just like a soap box. इस तरह से बेटा सेल वॉल्स फिट होते हैं एक दूसरे के साथ। अब देख लीजिए, ये हमारे पास डायटम्स है, ये हमारे पास डायटम्स है। मैं ऑप्शन बता दिया आपको, बता दिया कि नहीं बता दिया अभी? हाँ बता तो दिया, ठीक है, बता दिया ना। आपको हिंट भी ऐसी चाहिए कि तो जवाब ही तो बता दिया, ठीक। मैं बच्चों को अक्सर बोलता हूँ, एक छोटी सी स्टोरी है, <laughs> शेयर करूँ आपके साथ, थोड़ा सा आप अटेंटिव रहा करें, ठीक। What is that? <coughs> एक शख्स था, तो ये कश्मीरी में है, ये थोड़ा सा joke, I would like to say it in Kashmiri, ठीक। तो यह गो बेस शख्सस नश, यम दोनों मगर बेकल मेंटेलिटी उतने अलर्टनेस नहीं थी। तो एक ने दूसरे को बताया, अगर आप मुझे बोलोगे कि अमि हलमस मज रोटमुत सह हलम, हलम छना रटान फेरनस आसान, हलमस मज रटमुत कह कह ओस अमिस अत मज, दोपस अगर ژٕ مےٚ वनख मे क्या छु यथ मज, ठीक, सारी ठूल दिमै ژےٚ। क्या वोनस? अगर ژٕ مےٚ वनख मे क्या छु यथ मज, सारी ठूल दिमै ژےٚ, ठीक। तो ठूल ही तो थे, एग्स, वो बता दिया था। दूसरे ने बताया नहीं, थोड़ा हिंट दे दो पहले, मैं पूरी तरह से नहीं समझा, हिंट देना जरूरी है, ठीक है। तो इसने बताया हाँ मैं हिंट दूंगा आपको। इसने बताया कि अंद अंद ये सफेद, यानी बाहर से ये वाइट है। दोपस मंज बाग ये वोजुल, अंद अंद ये सफेद, मंज बाग ये वोजुल। जब एग्स को ना बिल्कुल आप बॉईल करते हैं तो बीच वाला जो पोर्शन होता है तो वो थोड़ा रेडिश हो जाता है। हाँ, यम सिवित मतलब ठूल। दोपस अंद अंद ये सफेद, मंज बाग वोजुल। हाँ, अब मुझे समझ में आ गया ये क्या है। उसके दोपनस यह मुज मज गाजर, ठीक है, मूली है उसके अंदर गाजर भरा है, ठीक। तो ये हाल आपका हो गया है, ठीक। तो बता दिया मैं, ऑप्शन बता दिया आपको। चलिए हमारे पास ये है बेटा, हमारे पास डायटम्स, डायटम्स, ठीक, डायटम्स।
अब डायटम्स में हमारे पास सेल वॉल जो है ये इस तरह से फिट होता है, the cell wall form two thin overlapping shells which fit together as in a soap box. यहां पे जो ऊपर वाला पोर्शन है इसको बेटा हम बोलते हैं एपिथीका, थोड़ा सा ऐड कर ले अपनी इसमें, और इसको बोलते हैं हाइपोथीका। तो सेल वॉल जो है ये इस तरह से एक दूसरे में फिट हो जाता है, ठीक है। और ये करेक्टर सिर्फ और सिर्फ आपको देखने को मिलेगा डायटम्स में, और किसी में देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है बेटा। तो सही ऑप्शन डायटम्स है, ठीक है। Next, which of the following are chief producers of oceans? Oceans में चीफ प्रोड्यूसर्स कौन होते हैं, ठीक है। ये बड़ा ट्विस्टेड क्वेश्चन है, हाँ, इसमें दो ऑप्शन सही है। <clears throat> देखो डायनोफ्लैजिलेट्स नहीं है, यूग्लिनॉइड्स भी नहीं है, क्राइसोफाइट्स है, डायटम्स है। अब देखिए ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, अगर आपके ऑप्शन में ये होगा कि चीफ प्रोड्यूसर्स कौन है ओशियंस में, और फिर ऑप्शन होगा डायनोफ्लैजिलेट्स, यूग्लिनॉइड्स, क्राइसोफाइट्स, मैं चले एक और ऑप्शन बेटा इसमें ऐड कर लेता हूं, चले बेटा हम लिख लेते हैं और एक ऑप्शन यूग्लिनॉइड्स। से फॉर एग्जांपल आपको डायटम्स के बदले यूग्लिनॉइड्स ऑप्शन है, फिर आपका सही ऑप्शन बनेगा क्राइसोफाइट्स, ठीक है। अब क्राइसोफाइट्स जो है इसमें हमारे पास दो बड़े ग्रुप्स हैं, एक हो गए बेटा डायटम्स और दूसरे हो गए डेस्माइड्स, डेस्माइड्स, ठीक है। अगर मैं इन दो में से देखूं चीफ प्रोड्यूसर कौन है, सबसे ज्यादा फोटोसिंथेसिस कौन करता है, तो वो डायटम्स है, इसलिए ज्यादा स्पेसिफिक आंसर क्या है, डायटम्स। तो अगर आपको इस तरह से ऑप्शन है, क्राइसोफाइट्स भी है, डायटम्स भी है, तो क्राइसोफाइट्स तो हैं लेकिन सारे क्राइसोफाइट्स नहीं है, इसलिए बेस्ट ऑप्शन जो इसका है, जो मोस्ट अप्रोप्रिएट ऑप्शन है, that is diatoms. Diatoms are the chief producers in oceans, ये इसका सही ऑप्शन है। <coughs> चलिए next, diatomaceous earth is used in diatoms. फिर से बताएं, डायटम्स की बात अभी चल रही है। डायटम्स, डायटम्स जो है इनके जो सेल वॉल्स है, अभी बता दिया था इधर आपको, ठीक है, ये सेल वॉल्स है इनकी डायटम्स के, they fit together as in a soap box. लेकिन ये सेल वॉल्स अगर आप देखेंगे बेटा, ये सेल वॉल्स जो है इस तरह से they are made up of, आपने पढ़ा होगा, ठीक, आपके एनसीईआरटी ने पूरी तरह से इस चीज को डिस्कस किया है, they are made up of silica. इनमें क्या होता है बेटा, सिलिका। तो मैं क्या बताऊं, मैं ये बताऊं कि डायटम्स जो हैं इनके जो सेल वॉल्स होते हैं, इनके जो सेल वॉल्स होते हैं they are embedded by silica, इनमें होता है सिलिका। और सिलिका जो है ये होता है बेटा शाइनी, क्या होता है, शाइनी, और होता है ये इनडेस्ट्रक्टिबल, इनडेस्ट्रक्टिबल, ये होता है बेटा शाइनी एंड इनडेस्ट्रक्टिबल।
इनडेस्ट्रक्टिबल, ये डिस्ट्रॉय नहीं होता है, शाइनी होता है। तो इस वजह से हम डायटम्स के सेल वॉल्स जो है ओवर मिलियंस ऑफ ईयर्स ये एक्यूमुलेट हो जाते हैं बेटा। इनके सेल वॉल्स जो है ये समुद्र में एक्यूमुलेट हो जाते हैं और ये एक बहुत बड़ा मास बनाते हैं समुद्र में, ठीक। और उस मास को बेटा हम क्या बोलते हैं, डाई एटोमेशियस अर्थ, डाई एटोमेशियस अर्थ, ठीक है। उसको बोल, बेटा बोलते हैं डायटोमेशियस अर्थ। ये डायटोमेशियस अर्थ जो है ये शाइनी होती है, ये ग्रिटी होती है, इसको कलेक्ट करके हम लाते हैं और इससे बहुत सारे काम लेते हैं। पॉलिशिंग ले सकते हैं, यस डेफिनेटली, आपकी शू पॉलिश में डायटोमेशियस अर्थ होती है, पॉलिशिंग में इस्तेमाल करते हैं क्योंकि शाइन देती है, ठीक है। फिल्ट्रेशन ऑफ ऑयल्स में भी इस्तेमाल करते हैं, फिल्ट्रेशन ऑफ सिरप्स में भी इस्तेमाल करते हैं, बहुत सारे यूजेस है। इवन हम इसको इस्तेमाल करते हैं टूथपेस्ट में, ठीक है, to add shine to your teeth because of silica it has shine. और इसी तरह से हम इसको पेंट्स जो वगैरह हम करते हैं, ठीक, अंदर उसमें भी इस्तेमाल करते हैं, इसलिए to increase the night visibility. बहुत सारे यूज है इसके, ये सारे के सारे इसके यूज है। तो ऑल ऑफ द अबव जो है ये सही ऑप्शन बेटा इसका होगा, ठीक है, डायटोमेशियस अर्थ। नेक्स्ट, हाँ, अब डायनोफ्लैजिलेट्स पे आ जाएं। डायनोफ्लैजिलेट्स, ये सारा किंगडम प्रोटिस्टा भी चल रहा है, डायनोफ्लैजिलेट्स। अब डायनोफ्लैजिलेट्स जो है, identify the organisms which are mostly marine and are photosynthetic, appear yellow, green, brown, blue और रेड। आपको आइडेंटिफाई करना है ऑर्गेनिजम्स को जो ज्यादातर क्या होता है बेटा, मरीन होते हैं, मोस्टली दे आर मरीन, ठीक है। एक character, they are photosynthetic, they are photosynthetic, they appear yellow, coloured होते हैं बेटा, ये कलर्ड बहुत सारे कलर्स के होते हैं, ठीक है। इनका येलो भी कलर हो सकता है, ग्रीन भी हो सकता है, ब्राउन भी होता है, ब्लू भी और रेड भी। It will depend on the amount of, uh, pigments, कौन सा पिगमेंट इनमें ज्यादा है, ठीक है बेटा। तो ये हमारे पास बेटा जो ऑर्गेनिज्म्स हैं डायनोफ्लैजिलेट्स है, डायनोफ्लैजिलेट्स, डायनोफ्लैजिलेट्स इसमें डिस्टिंग्विशिंग कैरेक्टर जिससे आप डिस्टिंग्विश कर सकते हैं, एक ये मोस्टली मैरीन होते हैं और दूसरा इनमें ये कलर्स आपको दूसरे ऑर्गेनिज्म में इस तरह से नहीं देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो आपने डायनोफ्लैजिलेट्स में रेड टाइड्स भी पढ़ा होगा, फॉर्मेशन ऑफ रेड टाइड्स, ये रेड भी होते हैं, कुछ ग्रीन भी होते हैं, कुछ ब्लू भी होते हैं, कुछ ब्राउन भी होते हैं, कुछ येलो भी होते हैं। तो ये कैरेक्टर से हमें पता चलता है कि ये ऑर्गेनिज्म जो है these are dinoflagellates. चलिए बेटा नेक्स्ट ऑप्शन पे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बेटा आते हैं। In which of the following organisms cell wall has stiff cellulosic plates on the outer surface? कौन सा ऑर्गेनिज्म ऐसा है कि सेल वॉल के बाहर से उनको है स्टिफ सेलुलोजिक प्लेट्स? मुझे थोड़ा दिखाना पड़ेगा, तो मैं पहले बताऊं आपको इसका सही ऑप्शन जो है दैट इज डायनोफ्लैजिलेट, लेकिन थोड़ा सा मुझे आ, आपको समझाना पड़ेगा कि ये मसला क्या है।
ये क्या मसला है, थोड़ा सा अटेंटिव रहेंगे आप। मैं इधर एक डायनोफ्लैजिलेट का थोड़ा सा इस तरह से आपको स्ट्रक्चर बना के दूंगा, चलेगा। ये हो गया बेटा एक फ्लैजिला इनमें, ये लंबा फ्लैजिला, और दूसरा होता है ट्रांसवर्स फ्लैजिला, ये शॉर्ट होता है, ठीक है, long, they long and short flagella. और ये होते हैं बेटा प्लेट्स, सेल्यूलोजिक प्लेट्स। इस तरह से आपने देखा होगा। मैं थोड़ा सा समझाऊंगा कि ये स्टिफ सेल्यूलोजिक प्लेट्स क्या होते हैं। What are these stiff cellulosic plates? देखिए एक, अ, मैं सिंपल एग्जांपल दूंगा। एक हमारे पास होता है वो छोटे बच्चों को वो फुटबॉल जैसे ला के देते हैं, वो पचास रुपए की, अ, वो बॉल एक मार्केट में मिलती हैं। आ, बच्चे अक्सर बेशतर उसको ना बोलते हैं हमें भी ला के दे, एक बड़ी बॉल, उसको घर में खेलते हैं कमरे के अंदर, ठीक है, उसको फूक भर के होता है। लेकिन जब आप मार्केट से वो लाते हैं ना तो वो एक जाली में होती है, उसको बाहर से एक जाली जैसी होती है, देखा है कभी? हाँ। अब देखिए, imagine that ball is the cell wall <coughs> जो उसका सरफेस है, और बाहर से जो जाली है ना वो उसके बाहर से है, ठीक, एग्जैक्टली इसी तरह से डायनोफ्लैजिलेट्स में जो सेल वॉल होता है उसके बाहर से बेटा ये प्लेट्स होते हैं, <coughs> उसके बाहर से ये प्लेट्स होते हैं, ये प्लेट्स, ये प्लेट्स उसके बाहर से होते हैं। कैसे मैं दिखाऊं आपको ना, कुछ होगा इधर तो। हम्म, ट्राई करते हैं। एक ये था थोड़ा सा इधर देख लीजिए, ये हमारे, ये मेरा हाथ है, इमेजिन ये हमारे पास डायनोफ्लैजिलेट है, लेकिन बाहर से, अब ये पूरा नहीं आता है मेरा हाथ इसमें, ये बाहर से इसके अंदर बंद हो गया, तो बाहर से ये प्लेट जो है ना, असल सेल इसके अंदर है डायनोफ्लैजिलेट की, लेकिन बाहर से जो प्लेट है इसको, these are called stiff cellulosic plates, ठीक है बेटा। तो ये वाले प्लेट जो है these are actually cellulosic plates, these are cellulosic plates, ठीक है। तो डायनोफ्लैजिलेट्स जो है ये वो ऑर्गेनिजम्स हैं where cell wall has stiff cellulosic plates on their outer side. ये वाला करेक्टर और किसी में देखने को नहीं मिलता है, तो इसका सही ऑप्शन जो हमारे पास बनेगा दैट इज डायनोफ्लैजिलेट। मैं इसको इधर रख लेता हूं फिर से, <coughs> ये डायनोफ्लैजिलेट है। चलिए next, which of the following organisms are characterized by presence of two flagella? अभी बताया था डायनोफ्लैजिलेट में कितने फ्लैजिला बोलो, टू फ्लैजिला अभी बोला था, बोला था कि नहीं बोला था? एक ये वाला फ्लैजिला जो है this is called long flagella और लॉन्गिट्यूडनल फ्लैजिला। मैं लिखूं बेटा दिस इज लॉन्गिट्यूडनल फ्लैजिला, ठीक है, और दूसरा बेटा इधर जो है ट्रांसवर्स ग्रूव में, इसको बेटा हम बोलते हैं ट्रांसवर्स फ्लैजिला, ट्रांसवर्स फ्लैजिला, ठीक है, this is called transverse flagella. और ये फ्लैजिला लॉन्ग होता है और ये फ्लैजिला बेटा शॉर्ट होता है, ठीक है, ये शॉर्ट फ्लैजिला होता है। लॉन्ग फ्लैजिला से मूवमेंट एंड लोकोमोशन करता है ये, ये आगे चलता है लॉन्ग फ्लैजिला की बीटिंग करके। और शॉर्ट फ्लैजिला जो है इससे ये करता है बेटा स्पिनिंग, क्या बोलते हैं, स्पिनिंग इससे करता है, इस तरह से अपने इर्द गिर्द इस तरह से ना, नाचता है। इनको बोलते हैं वर्लिंग विप्स, ठीक, वो वर्लपूल्स बनते हैं ना, वर्लपूल्स पानी में बनते हैं, ऐसे ऐसे नीचे हो जाता है। डायनोफ्लैजिलेट जब इस तरह से ट्रांसवर्स फ्लैजिला से घूमेगा तो एक वर्लपूल बनता है पानी में, ठीक है। तो दो फ्लैजिला इसमें होते हैं, एक लॉन्ग एक शॉर्ट, ठीक है, डायनोफ्लैजिलेट में, ठीक। किधर गया ये क्वेश्चन, किधर गया, इधर गया, हाँ। तो डायनोफ्लैजिलेट जो है बेटा इसमें कितने फ्लैजिला होते हैं, इसमें होते हैं टू फ्लैजिला, टू फ्लैजिला, ठीक है, तो ये तो क्लियर हो गया। अच्छा euglenoids, what about euglenoids? Euglenoids में भी दो फ्लैजिला होते हैं। अब मसला ये है ना, <coughs> अब देख लीजिए, से फॉर एग्जांपल ये हमारे पास यूग्लिनॉइड है, ठीक है। अब यूग्लिनॉइड्स में भी हमारे पास कितने फ्लैजिला होते हैं, दो फ्लैजिला। ये एक लंबा सा फ्लैजिला होता है इस तरह से, पूरा मैं नहीं बताऊंगा, इस तरह से हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स इस पे होते हैं, इनको बोलते हैं मेस्टिगोनीम्स, वो आपको याद रखने की ज्यादा जरूरत नहीं। एक दूसरा फ्लैजिला होता है शॉर्ट फ्लैजिला, और लॉन्ग फ्लैजिला जो है, लॉन्ग फ्लैजिला इससे ये करता है बेटा मूवमेंट एंड लोकोमोशन, और शॉर्ट फ्लैजिला जो है इससे ये कैप्चर करता है अपने प्री को या अपने फूड को, इससे कैप्चर करता है शॉर्ट फ्लैजिला से। तो इसमें भी दो फ्लैजिला, उधर डायनोफ्लैजिलेट्स में भी दो फ्लैजिला। मैं लिखूं बेटा इसमें भी कितने फ्लैजिला होते हैं, दो फ्लैजिला, इधर भी एक शॉर्ट एक लॉन्ग, उधर भी एक शॉर्ट एक लॉन्ग। स्लाइम मोल्ड्स में फ्लैजिला नहीं होता है, तो करेक्ट ऑप्शन ये वाला होगा, बोथ वन एंड टू। तो डायनोफ्लैजिलेट्स और यूग्लिनॉइड्स दोनों में दो दो फ्लैजिला होते हैं। क्लियर? <coughs> नेक्स्ट, अब आ जाएगा बेटा यूग्लिनॉइड्स भी। Mostly fresh water organisms found in stagnant water belong to. हमारे पास जो ज्यादातर फ्रेश वाटर ऑर्गेनिजम्स होते हैं बेटा, mostly fresh water organisms found in stagnant water, they belong to euglenoids, ठीक है बेटा। यूग्लिनॉइड्स क्या होते हैं, ये होते हैं बेटा mostly fresh water, mostly dinoflagellates अभी क्या बताए थे, they are mostly marine, these are mostly fresh water, these are mostly fresh water. और ज्यादातर ये किस पानी में बेटा रहते हैं, स्टेगनेंट वाटर में। स्टेगनेंट वाटर होता है जो रुका हुआ होगा, ठीक है, उस वाटर में ये ज्यादा रहते हैं, इसलिए इसका सही ऑप्शन जो है that is euglenoids, ठीक। चलिए बेटा नेक्स्ट पढ़ लेते हैं आगे। Group of organisms which is both autotrophic and heterotrophic, देख लीजिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हमारे पास एक होता है बेटा ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन, एक होता है हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन, बट एक होता है मिक्सोट्रॉफिक न्यूट्रिशन। मैं इधर बेटा आपको बताऊं, एक होता है मिक्सोट्रॉफिक न्यूट्रिशन, मिक्सोट्रॉफिक न्यूट्रिशन। एक होता है बेटा मिक्सोट्रॉफिक न्यूट्रिशन। मिक्सोट्रॉफिक न्यूट्रिशन जो है ये होते हैं बेटा ऑटोट्रॉफिक भी और ये होते हैं बेटा हिटीरियोट्रॉफिक भी। एक ही ऑर्गेनिज्म कभी-कभी ऑटोट्रॉफिक भी हो सकता है, कभी हिटीरोट्रॉफिक हो सकता है। ठीक, थोड़ा आगे, हाँ इधर ये देखिए मैंने यूग्लिनॉइड बनाया था, तो यूग्लिनॉइड्स में इस तरह से बेटा क्लोरोप्लास्ट्स भी होते हैं अंदर। तो अगर क्लोरोप्लास्ट्स इधर होते हैं तो ये क्या करेगा बेटा, ये हो गए क्लोरोप्लास्ट्स। अगर इसके अंदर क्लोरोप्लास्ट है तो ये क्या करेगा, फोटोसिंथेसिस करेगा। लेकिन इन एब्सेंस ऑफ सनलाइट, अब सनलाइट है नहीं, फोटोसिंथेसिस क्या करेगा बेचारा, तो मर जाएगा ऐसा। ठीक, तो इसलिए उस वक्त उस टाइम में शॉर्ट फ्लैजिला से अपने प्री को कैप्चर करता है, so it acts as a predator. ठीक है, तो हिटेरोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन है। तो इसमें दोनों मोड ऑफ न्यूट्रिशन है, ऑटोट्रॉपिक भी है, हिटेरोट्रॉपिक भी है। This is the only organism जिसमें ऑटोट्रॉपिक मोड भी है, हिटेरोट्रॉपिक मोड भी है यूग्लिनॉइड्स। तो इसके डुअल कैरेक्टर्स है। ठीक है, ये प्लांट्स के साथ भी ये कैरेक्टर मिलता है, एनिमल्स के साथ भी ये कैरेक्टर मिलता है, इसलिए ना इसको प्लांटे में रखा गया ना एनिमेलिया में रखा गया, इसको डाल दिया प्रोटिस्टा में। प्रोटिस्टा को बोलते हैं डस्टबिन ऑफ फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन। इसमें बहुत डाइवर्स ऑर्गेनिजम्स को एक ही किंगडम में जमा कर दिया गया है। चलिए बेटा next, slime moulds form an aggregation. चलिए बेटा स्लाइम मोल्ड्स पे आते हैं। Slime moulds form an aggregation called plasmodium. देखिए स्लाइम मोल्ड जो है ना ये एक जगह जमा होते हैं और इस एग्रीगेशन को बोलते हैं प्लाज्मोडियम। एक वो प्लाज्मोडियम हो गया मलेरियल पैरासाइट प्लाज्मोडियम, वो अलग है। ये स्लाइम मोल्ड्स की एग्रीगेशन को भी हम क्या बोलते हैं, स्लाइम मोल्ड्स की एग्रीगेशन को भी हम बोलते हैं plasmodium. Slime moulds form an aggregation called plasmodium which may grow and separate over several feet. मैं दिखाऊं बेटा इधर, ये हमारे पास स्लाइम मोल्ड्स है। ये स्लाइम मोल्ड्स इस तरह से बेटा एक जगह जमा हो गए और ये बहुत फैले। <coughs> It may separate over several feet, it may grow and separate over several feet. अब, अब देखिए तो ये हमारे पास क्या बन गया बेटा, what will, uh, I call this aggregation? This aggregation is called plasmodium. This aggregation is called plasmodium. What is plasmodium? It is the aggregation of slime molds. ठीक है, प्लाज्मोडियम इज फॉर्म्ड ड्यूरिंग, आपको बताना है कि प्लाज्मोडियम कब बनता है, क्या ये फेवरेबल कंडीशंस के टाइम पे बनता है या अनफेवरेबल कंडीशंस के टाइम पे बनता है या हमेशा बनता रहता है, या ये बनता है फॉर्म्ड ड्यूरिंग रिप्रोडक्टिव फेज। एक गेस तो बनता है, खुद तो कर सकते हैं मिस, कब बनता है। याद रखें ये जो प्लाज्मोडियम है ये रिप्रोडक्टिव फेज के टाइम पे नहीं बनता है, हमेशा नहीं बनता है, अनफेवरेबल कंडीशंस के टाइम पे नहीं बनता है, it is formed during favourable conditions, ये याद रखेंगे। ठीक, जब कंडीशंस फेवरेबल होंगे तो प्लाज्मोडियम बनेगा। <coughs> नेक्स्ट, प्रोटोजोअन से। Which of the following are primitive relatives of animals? Primitive relatives of animals कौन है? क्या amoeboid protozoans primitive relatives of animals है, फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोअन्स, सीलिएटेड प्रोटोजोअन्स? असल में सारे प्रोटोजोअन्स को हम बोलते हैं these are primitive relatives of animals. तो इसलिए हमारे पास इसका जो सही ऑप्शन है ऑल ऑफ द अबव आएगा, क्योंकि सारे आ, जो प्रोटोजोअन्स हमारे पास हैं बेटा, इनको हम बोलते हैं these are primitive relatives of animals. ठीक है, बिस्मिल्लाह। चलिए next, next, silica shells are formed on the body surface of. Silica shells कौन से ऑर्गेनिज्म के बॉडी सरफेस पे? एक होता है कि सेल वॉल में एम्बेडेड सिलिका है, वो डायटम्स में था, लेकिन एक होता है किसी की बॉडी सरफेस के ऊपर सिलिका शेल्स होते हैं, ये शेल है, ये एम्बेडेड नहीं, shell is altogether different thing. ठीक है, कौन से ऑर्गेनिज्म में बनता है silica shells outside their body surface? Fresh water amoeboid protozoans, marine amoeboid protozoans, all amoeboid protozoans, flagellated protozoans. देखिए प्रोटोजोन्स बहुत तरह के होते हैं, अमीबाइड प्रोटोजोन्स होते हैं, then we have flagellated protozoans, then we have ciliated protozoans, then we have sporozoans. ठीक, तो हमारे पास जो अमीबाइड प्रोटोजोन्स होते हैं, ठीक है बेटा, अमीबाइड प्रोटोजोन्स, इनमें दो तरह के होते हैं, एक होते हैं फ्रेश वाटर अमीबाइड प्रोटोजोन्स, एक होते हैं मरीन अमीबाइड प्रोटोजोन्स। तो मरीन वाटर अमीबाइड प्रोटोजोन्स जो होते हैं, इनकी बॉडी में बेटा होते हैं सिलिका, शाबाश, इनकी बॉडी में होते हैं सिलिका शेल्स। तो मरीन अमीबाइड प्रोटोजोन्स जो है दे कंटेन सिलिका शेल्स, ये इसका सही ऑप्शन है। सारे के सारे अमीबाइड प्रोटोजोन्स में नहीं होता है, सिर्फ मरीन में होता है, तो फ्रेश वाटर में नहीं होंगे, और फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोन्स में नहीं होता है। ठीक है, चलिए बेटा नेक्स्ट आगे बढ़ लेते हैं। व्हाइट स्पॉट्स, अच्छा किंगडम फंजाई जो है, अब उससे क्वेश्चंस आ जाएंगे। ये थोड़ा लेंथी बड़ा, आ, ये चैप्टर ना बड़ा लेंथी है। देखिए आपके टोटल पांच किंगडम्स हैं, we have kingdom Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia. पांच में से आप एक किंगडम जूलॉजी में पढ़ते हैं, एनिमल किंगडम, किंगडम एनिमेलिया, ठीक, और चार पढ़ते हैं बॉटनी में। चार में से तीन जो है वो इसी एक चैप्टर में डिस्कस किए हैं, इसलिए ये बड़ा लेंथी है। किंगडम फंजाई, किंगडम फंजाई पे बेटा आ गए हम। White spots on the mustard leaves are due to, देखिए हमारे पास जो मस्टर्ड प्लांट होता है बेटा, मस्टर्ड प्लांट, अगर ये मस्टर्ड प्लांट का इस तरह से बेटा लीफ है, ठीक है, इस तरह से लीव्स है, तो इन लीव्स पे इस तरह से छोटे छोटे व्हाइट स्पॉट्स कभी कभी लगते हैं इस तरह से, ठीक है, छोटे छोटे व्हाइट स्पॉट्स इन लीव्स पे लगते हैं मस्टर्ड की लीव्स पे। और ये लीव्स पे जो व्हाइट स्पॉट्स लगते हैं ये असल में बेटा लगते हैं, इट्स अ फंगल इन्फेक्शन। और इस फंगस को बेटा हम बोलते हैं एल्बूगो। इस फंगस को क्या बोलते हैं? एल्बूगो। और ये फंगस जो है ये होता है बेटा पैरासिटिक फंगस। ये पैरासिटिक फंगस होती है on the leaves of mustard plant. तो सही ऑप्शन क्या बनेगा इसका? एल्बूगो बनेगा सही ऑप्शन, ठीक है। तो इसी से मस्टर्ड प्लांट की लीव्स पे व्हाइट स्पॉट्स लगते हैं। चलिए बेटा नेक्स्ट, नेक्स्ट बेटा आ जाते हैं इस पे। Cell walls of fungi are composed of, fungi का सेल वॉल किसका बना होता है? काइटिन का बना होता है, यू नो दिस, ठीक है। ये बड़ा सिंपल है, काइटिन का बना होता है, लेकिन साथ साथ पॉलीसैकेराइड्स भी होते हैं, ठीक है। सेल्यूलोज नहीं होता है क्योंकि सेल्यूलोज प्लांट्स में होता है। सेल्यूलोज किन के सेल वॉल में होता है? प्लांट के सेल वॉल में। तो फंगल सेल वॉल में सेल्यूलोज नहीं होता है। फंगल सेल वॉल में ज्यादा काइटिन होता है और कभी-कभी पॉलीसैकेराइड्स भी होते हैं। तो ये वाला ऑप्शन भी इसको तो बन सकता है, बोथ वन एंड टू। हाँ, एग्जैक्ट ऑप्शन जो है ना वो यही सही ऑप्शन है, this is the correct option. अगर हमारे पास सिर्फ काइटिन होता तो यही आप ऑप्शन दे देते, पॉलीसैकेराइड होता तो यही ऑप्शन दे देते, लेकिन पॉलीसैकेराइड काइटिन हमारे पास एक ऑप्शन है, बोथ वन एंड टू, तो ये वाला ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है। चलिए next, select the correct sequence in the sexual cycle of fungi. Fungi का सेक्सुअल साइकिल किस तरह से होता है? देखिए इसमें तीन फेजेस होते हैं, तीन फेजेस होता है। एक होता है बेटा प्लाज्मोगैमी, एक होता है प्लाज्मोगैमी, प्लाज्मोगैमी में होता है फ्यूजन ऑफ प्रोटोप्लास्ट्स, ठीक है। और दूसरा बेटा होता है कैरियोगैमी, कैरियोगैमी, कैरियोगैमी में होता है फ्यूजन ऑफ न्यूक्लियाई, ठीक है। और बहुत देर तक हमारे पास एस्कोमाइसीट्स और बेसिडोमाइसीट्स में न्यूक्लियाई नहीं मिलते, हम उनको बोलते हैं डाइकैरियो स्टेज। वो मैं बताऊंगा आगे थोड़ा सा, अगर उस पर कोई क्वेश्चन मैं बनाया था तो, ठीक। और उसके बाद बेटा हो जाती है मियोसिस। ये सीक्वेंस असल सीक्वेंस है, पहले प्लाज्मोगैमी, उसके बाद कैरियोगैमी और उसके बाद लास्ट में मियोसिस में हैप्लॉइड स्पोर्स बनते हैं। तो ये वाली सीक्वेंस जरा देख लीजिए कौन सा है, प्लाज्मोगैमी, उसके बाद कैरियोगैमी, उसके बाद मियोसिस। यही ऑप्शन है पहला वाला, ठीक। ये गलत है, इसमें लिखा है कि पहले कैरियोगैमी होती है, पहले न्यूक्लियाई फ्यूज हो जाते हैं, फिर प्लाज्मोगैमी, फिर मियोसिस, ये गलत है, ठीक है। मियोसिस पहले नहीं होगी, ये भी गलत है। मियोसिस पहले नहीं होगी, ये भी गलत है। मियोसिस याद रखिए फंजाई में मियोसिस लास्ट, लास्ट में हो जाती है और इसीलिए हैप्लॉइड स्पोर्स बनते हैं फंजाई में। तो सही ऑप्शन इसका आ जाएगा पहला ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट, फाइकोमाइसीट्स, फंजाई में phycomycetes, aseptate and coenocytic mycelium is found in. हमारे पास याद रखें बेटा, जितने भी फंजाई के ग्रुप्स है, याद रखें सिंपल, जितने भी फंजाई के ग्रुप्स है, सब, सब के सब ग्रुप्स, सारे के सारे ग्रुप्स में जो माइसीलियम है वो सेप्टेट होता है। वो क्या होता है? सेप्टेट। सिर्फ एक एक्सेप्शन है जिसमें एसेप्टेट होता है, दैट इज फाइकोमाइसीट्स। इधर लिखा है बेटा aseptate and coenocytic mycelium, aseptate mycelium ये हो गया, ठीक है, बीच में कोई सेप्टा नहीं। सीनोस्टिक का मतलब हो गया इस तरह से कोई भी सेप्टा बीच में नहीं है और ये मल्टी न्यूक्लिएट माइसीलियम बनता है। ये वाला माइसीलियम सिर्फ आपको देखने को मिलेगा किसमें बेटा? फाइकोमाइसीट्स में।
बहरहाल बाकी जो है एस्कोमाइसीट्स, बेसिडोमाइसीट्स, ड्यूटेरोमाइसीट्स, इन सब में हमारे पास होता है सेप्टेट माइसीलियम, इनमें होता है सेप्टेट माइसीलियम। तो एसेप्टेट माइसीलियम सिर्फ और सिर्फ फाइकोमाइसीट्स में होता है, तो इसका सही ऑप्शन फाइकोमाइसीट है। नेक्स्ट, एस्कोमाइसीट्स आर, एस्कोमाइसीट्स में देख लीजिए, ascomycetes are all unicellular, all multicellular, mostly multicellular and rarely unicellular, mostly unicellular and rarely multicellular. देखिए एस्कोमाइसीट्स जो है ये होते हैं बेटा मोस्टली मल्टीसेलुलर, ये होते हैं मोस्टली मल्टीसेलुलर। से फॉर एग्जांपल इसमें आ जाएगा पेनिसिलियम, ठीक है। एनसीईआरटी के पॉइंट्स डिस्कस कर रहा हूं एक एक करके, अगर आपने एनसीईआरटी पढ़ी होगी तो आपको पता होगा, ठीक। और ये रेयरली बेटा होते हैं, ये रेयरली होते हैं यूनिसेलुलर, यानी एक्सेप्शन जो इसमें है दैट इज यीस्ट, यूनिसेलुलर। तो सही ऑप्शन क्या बनेगा? मोस्टली मल्टीसेलुलर होते हैं, रेयरली यूनिसेलुलर होते हैं, ये सही ऑप्शन है इसका एस्कोमाइसीट्स का। चलिए बेटा next, which are the following is extensively used in biochemical and genetic work. सबसे ज्यादा हम किसको इस्तेमाल करते हैं बायोकेमिकल और जेनेटिक वर्क में? देखिए हमारे पास तो कुछ ऑर्गेनिज्म्स हैं जिन पे बहुत ज्यादा रिसर्च होती है, अक्सर बेशतर उनको इस्तेमाल करते हैं। फॉर एग्जांपल आपने जेनेटिक्स में ई कोलाई को पढ़ा होगा, अक्सर बेशतर साइंटिस्टों ने किस पे रिसर्च की? ई कोलाई पे। अमंग मैमल्स हमारे पास रैट होता है या माउस होता है, चूहे पे सबसे ज्यादा रिसर्च करते हैं, ठीक। इसमें एक रीजन होता है कि क्यों, से फॉर एग्जांपल ई कोलाई को क्यों ज्यादा इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि ई कोलाई जो है इट, अ, इसकी जो, अ, जनरेशन हमें प्रोड्यूस होते हैं सिर्फ 20 मिनट में इसकी नई जनरेशन प्रोड्यूस हो जाती है। तो जेनेटिक कैरेक्टर किस तरह से प्रोजिनी में चला जाएगा 20 मिनट के अंदर अंदर हमको पता चलेगा। लेकिन फंजाई में जो सबसे ज्यादा रिसर्च हम करते हैं किस पे करते हैं? न्यूरोस्पोरा। न्यूरोस्पोरा पे सबसे ज्यादा बायोकेमिकल और जेनेटिक वर्क होता है। न्यूरोस्पोरा बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जांपल है फंजाई में, सबसे ज्यादा इस्तेमाल इसको बेटा हम करते हैं रिसर्च के लिए, ठीक है, याद रखें इसको। नेक्स्ट बेसिडोमाइसीट्स आ जाएगा। In which of the following asexual spores are generally not formed. देखिए आपके हमारे ये जो चैप्टर है इसमें प्रोटिस्टा में आप जाएंगे तो क्राइसोफाइट्स आ जाएंगे, डाइनोफ्लैजिलेट्स आ जाएंगे, फिर आपको आ जाएंगे यूग्लिनोइड्स, फिर आपको आ जाएंगे स्लाइम मोल्ड्स, फिर आपको आ जाएंगे प्रोटोजोन्स जो हमने डिस्कस किया अभी। उसके बाद फंजाई में फाइकोमाइसीट्स आएगा, एस्कोमाइसीट्स आएगा, बेसिडियोमाइसीट्स आएगा, ड्यूटेरोमाइसीट्स आएगा। तो इतना सारा याद करते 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 आपके दिमाग में परेशानी हो जाती है, ठीक। तो इसमें क्या करना है, किस तरह से क्वेश्चन को टैकल करना है, आपको देखना है कि कुछ डिस्टिंग्विशिंग फीचर जो किसी एक ग्रुप को डिस्टिंग्विशिंग फीचर है, जो इसको बाकियों से डिफरेंट होगा, वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है NEET के लिए। से फॉर एग्जांपल हमारे पास बेसिडियोमाइसीट्स जो है इसमें क्या होता है, एसेक्सुअल, अ, अ, जो स्पोर्स है वो बिल्कुल भी यूजुअली नहीं बनते हैं, ठीक है। बाकी हर किसी ग्रुप में एसेक्सुअल स्पोर बनता है, तो ये इसका डिस्टिंग्विशिंग फीचर है। तो हमारे पास जो बेसिडियोमाइसीट्स है इसमें एसेक्सुअल स्पोर्स नहीं बनते हैं यूजुअली, ठीक। तो in which of the following asexual spores are generally not found, ये डिस्टिंग्विशिंग फीचर है बेटा बेसिडियोमाइसीट्स का, इसका करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है। चलिए बेटा नेक्स्ट, ड्यूटेरोमाइसीट्स में कुछ देखो, बेसिडियोमाइसीट्स में और भी क्वेश्चंस है, मैं अभी एक ही क्वेश्चन डिस्कस किया बेसिडियोमाइसीट में, लेकिन अभी इसका स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आना है, अभी मैट्रिक्स टाइप क्वेश्चन आना है, अभी असर्शन रीजन आना है, तो इसमें और भी क्वेश्चंस डिस्कस हो जाएंगे उनमें, ठीक है। तो इधर ये एक line by line NCERT question पहले डिस्कस करते हैं, इसलिए एक डिस्कस कर दिया। Which of the following does not belong to deuteromycetes, इनमें से आपको बोलना है कि ड्यूटेरोमाइसीट में कौन नहीं है। अल्टरनेरिया ड्यूटेरोमाइसीट है, कोलेक्टोट्राइकम ड्यूटेरोमाइसीट है, ट्राइकोडर्मा ड्यूटेरोमाइसीट है, यूस्लैगो जो हमारे पास है यूस्लैगो ये ड्यूटेरोमाइसीट में बेटा नहीं आता है, यूस्लैगो जो है ये ड्यूटेरोमाइसीट में नहीं आता, ये बेसिडियोमाइसीट है, ठीक है। तो ये इसका सही ऑप्शन है यूस्लैगो, ठीक। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट हमारे पास है viruses, viroids, prions and lichens. ये लास्ट आपके एनसीईआरटी पे आ, जो सब हेडिंग दी हुई है उससे क्वेश्चंस हैं। इसके बाद मैं स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस को डिस्कस करूंगा, मैट्रिक्स टाइप क्वेश्चंस को डिस्कस करूंगा और असर्शन रीजन क्वेश्चंस को डिस्कस करूंगा, ठीक है। चलिए, in addition to proteins viruses also contain, viruses में क्या क्या होता है, तो वायरसेस को डिफाइन करेंगे तो वायरसेस को किस तरह से बेटा डिफाइन करते हैं, वायरसेस, वायरसेस को डिफाइन करते हैं simply, viruses are nucleoproteins. Viruses की डेफिनेशन ये होगी, they are nucleoprotein. Nucleo का मतलब है they contain nucleic acids, they contain nucleic, nucleic acids बोले तो क्या बोले, न्यूक्लिक एसिड्स बोले तो एक डीएनए आ जाएगा, एक आरएनए आ जाएगा, हो गए न्यूक्लिक एसिड्स, ये वायरस में होते हैं। प्रोटीन्स यू नो, प्रोटीन्स जो है they directly stand for proteins. अब देख लीजिए बेटा, अब मुझे बताइए ऑप्शन क्या है, इन एडिशन टू प्रोटीन्स, यानी प्रोटीन्स तो वायरस में होते ही हैं, वायरसेस आल्सो कंटेन, और क्या इनके पास होता है, न्यूक्लिक एसिड होते हैं, that is DNA and RNA, ठीक। अब देख लीजिए हमारे पास, अ, राइबोसोम्स, क्या ये ऑप्शन आएगा, नहीं आएगा। सेल मेम्ब्रेन आएगा, नहीं आएगा, ठीक। अच्छा डीएनए, डीएनए आएगा कि नहीं आएगा बताओ। अगर आरएनए होता वो आ जाता। देखिए वायरसेस में डीएनए भी होता है, आरएनए भी होता है, लेकिन हमारे पास वायरसेस में आ, देखिए अगर मैं लिखूंगा कि in addition to proteins viruses also contain DNA, it is wrong because all viruses do not contain DNA, किसी में आरएनए भी हो सकता है, ठीक है। तो हम लिखेंगे बेटा इसका सही ऑप्शन जेनेटिक मटेरियल, क्योंकि जेनेटिक मटेरियल जो है ये इसका मतलब हो गया है nucleic acid. When I say nucleic acid इसका मतलब दोनों आ गए, डीएनए भी आ गया, आरएनए भी आ गया। समझ में आ रही बात? मोस्ट अप्रोप्रिएट ऑप्शन इसका ये है। आपको ये वाला क्वेश्चन भी NEET में परेशान कर सकता है, तो बच्चे डीएनए लिखेंगे लेकिन ये गलत होगा क्योंकि सारे वायरसेस के पास डीएनए नहीं होता है, बहुत सारे प्लांट वायरस के पास यूजुअली आरएनए होता है। तो बेस्ट एग्जाम्पल इसका जो है, सॉरी बेस्ट ऑप्शन जो है that is genetic material, ठीक है।
चलिए बेटा next, next genetic material of viruses is, virus का जेनेटिक मटेरियल क्या होता है? देखिए हमारे पास अभी मैं बता दिया न्यूक्लिक एसिड्स या जेनेटिक मटेरियल बेटा जो वायरसेस का है, न्यूक्लिक एसिड या जेनेटिक मटेरियल जो वायरसेस का है, इट कैन बी डीएनए और इट कैन बी आरएनए। याद रखिए हमारे पास no virus contains, no virus contains both DNA and RNA. कोई भी वायरस ऐसा नहीं है जिसमें बेटा डीएनए भी होगा और जिसमें आरएनए भी होगा। सो वायरसेस हमारे पास जेनेटिक मटेरियल वायरसेस क्या क्या है, इट मे बी ईदर डीएनए और आरएनए। ठीक है, है कोई ऑप्शन? हाँ, इट इज ईदर डीएनए और आरएनए। बोथ डीएनए एंड आरएनए वायरस में नहीं होते, या तो डीएनए होगा या फिर आरएनए होगा। याद रखिए डीएनए जेनेटिक मटेरियल वायरसेस का डीएनए हो सकता है लेकिन सारे वायरसेस का नहीं, आरएनए भी हो सकता है सारे का नहीं। तो बेस्ट ऑप्शन ये वाला है, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, चारों के चारों ऑप्शंस आपको सही दिखते हैं इसमें। ठीक, मोस्ट अप्रोप्रिएट ऑप्शन ये वाला है, दे कंटेन ईदर डीएनए और आरएनए। ठीक है बेटा, next, which two organisms are, uh, of same size? Almost एक ही साइज के दो ऑर्गेनिजम्स, ठीक है, कौन है? वायरसेस एंड प्रियॉन्स। देखिए वायरसेस जो हैं, मैं अभी आपको बता दिया, चलिए मैं आपको बेटा अभी बता दिया, वायरसेस जो है, वायरसेस आर न्यूक्लियोप्रोटीन्स। तो क्या मतलब हो गया इसका? वायरसेस आर न्यूक्लियोप्रोटीन्स, इसका मतलब हो गया वायरसेस के पास एक तो प्रोटीन कोट है, एक न्यूक्लिक एसिड है, न्यूक्लियोप्रोटीन्स। व्हाट आर प्रियॉन्स? ये हो गए बेटा वायरसेस, वायरसेस। दूसरे हो गए बेटा प्रियॉन्स। प्रियॉन्स जो है they only contain a protein coat, they are devoid of nucleic acid, तो इनमें प्रोटीन कोट होता है, तो ये हो गए बेटा प्रियॉन्स। What are viroids? Viroids जो है ये इनमें सिर्फ आरएनए बेटा फ्रेगमेंट होता है, दिस इज आरएनए, ये हो गए बेटा वायरॉइड्स। अब वायरॉइड्स जो है ये स्मॉलर होंगे वायरस से क्योंकि इनमें सिर्फ आरएनए है और न्यूक्लिक, ये प्रोटीन कोट नहीं है। प्रियॉन्स जो ना इनका सेम स्ट्रक्चर हो सकता है because they are only having this protein. ठीक, अब देख लीजिए तो इसके पास अंदर डीएनए या आरएनए नहीं होता है लेकिन प्रोटीन तो होता है ना। ठीक, तो ऑलमोस्ट वायरसेस और प्रियॉन्स का साइज सेम होता है, तो ये वाली ऑप्शन जो है ये करेक्ट ऑप्शन बनेगा इसका। नेक्स्ट, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस, ये इंपॉर्टेंट है, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस। मैं फिर से पानी लूंगा थोड़ा सा। कितना टाइम हुआ, टाइम नहीं दिखता है कहीं। चल या अक्रमल अक्रमीन। चलिए बेटा, now we have statement based questions. देखिए बेटा, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। हमें ये स्टेटमेंट्स पहले कंसिडर करने हैं। हमारे पास तीन स्टेटमेंट्स हैं, we have statement 1, we have statement 2 and then we have statement number 3। पहला statement, classification systems for the living organisms have undergone several changes over the time. ठीक, वक्त के साथ साथ जो हमारे पास क्लासिफिकेशन सिस्टम्स हैं, they have undergone several changes, इसमें बहुत सारी चेंज हो गई है। वक्त के साथ साथ क्लासिफिकेशन सिस्टम जो है इसमें बहुत सारी चेंज हो गए हैं। दिस इज वेरी क्लियर, इसमें डेफिनेटली चेंज होगी। Plant and animal kingdom have been kept constant under all different systems. जितने भी, चाहे टू किंगडम सिस्टम हो, थ्री किंगडम सिस्टम हो, फोर किंगडम सिस्टम हो, फाइव किंगडम सिस्टम हो, प्लांट और एनिमल किंगडम जो है they have been kept constant. देखिए टू किंगडम में भी प्लांट है एनिमेलिया, थ्री किंगडम में भी प्रोटिस्टा प्लांट है एनिमेलिया, तो फिर इसी तरह से फोर किंगडम में भी मोनीरा प्रोटिस्टा प्लांट है एनिमेलिया, फाइव किंगडम में भी क्या है मोनीरा प्रोटिस्टा फंजाई प्लांट एनिमेलिया, तो प्लांट और एनिमेलिया कांस्टेंट है, ये भी सही है। ठीक है बेटा, ये भी सही है, ये भी सही है। तीसरा देखिए, the understanding of what organisms be included in these kingdoms have remained uniform. ये बता रहा है <coughs> कौन से ऑर्गेनिजम्स <coughs> प्लांट और <coughs> एनिमल किंगडम में रिटर्न किए गए हैं वो यूनिफॉर्म रहे, यानी जो ऑर्गेनिजम्स टू किंगडम सिस्टम में प्लांटे में थे वही ऑर्गेनिजम्स थ्री किंगडम के प्लांटे में है, वही ऑर्गेनिज्म फाइव किंगडम सिस्टम के प्लांटे में भी है। इज दिस करेक्ट? नहीं, ये सही नहीं है। <coughs> किंगडम प्लांट या five kingdom classification, it is different from the kingdom plant या फोर किंगडम क्लासिफिकेशन, क्योंकि चेंज होता है ना, ऑर्गेनिज्म्स का कंपोजिशन चेंज हो गया क्योंकि हमने क्राइटेरिया चेंज कर दिया। ठीक है, तो ये वाला स्टेटमेंट जो है गलत है। अब देख लीजिए, how many of the above statements are correct. दो करेक्ट है ना, वन टू ये करेक्ट है, दो करेक्ट है। ठीक है, थोड़ा सा बच्चों को बोलेंगे थोड़ा सा बैटरी चेंज कर देंगे। हम्म। फिलहाल साहब हमारे बहुत मेहनती हैं, ये बिल्कुल इधर ही रहते हैं। ठीक, अल्लाह जज़ाए खैर दी। ठीक, बहुत मेहनत इनकी पीछे होती है, इसके पीछे आईटी टीम की बहुत ज़्यादा मेहनत होती है। आपके, आप घर बैठे ये वीडियोस वगैरह देखते हैं, हम रिकॉर्ड करते हैं। ठीक, हम तो चलो फिर भी बोलते हैं कुछ, इनको पूरा सिस्टम पे नज़र रखना पड़ता है कहाँ क्या हो गया। ठीक है, तो इनके लिए भी खुसूसी दुआएं किया करें। ठीक है, इनसे बहुत कुछ होता है, अल्लाह इनको जज़ाए खैर दे। चलिए बेटा, हो गया, अ, ये 36 वाला क्वेश्चन। नेक्स्ट, हाँ, which of the following is a correct statement. आपको देखना है कि इनमें करेक्ट कौन है। इसका मतलब है कि तीन इनकरेक्ट होंगे, आपको एक करेक्ट वाला स्टेटमेंट बेटा देखना है।
<coughs> Chlorella and were always present in kingdom Protista. नहीं, इसमें मुझे एक इंपॉर्टेंट चीज पहले समझाना है, ये बड़ा ट्विस्टेड क्वेश्चन है। हम्म, तोस खजी तत दिमागस खजी तोस तत, ठीक है। अगर ये चीज याद नहीं है तो था नजर ये गो गोबर म्योन, दिस इज किंगडम प्रोटिस्टा, ठीक है। किंगडम प्रोटिस्टा क्यों बनाया गया? अगर हमारे पास टू किंगडम था तो थ्री किंगडम की क्या जरूरत थी? एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक टू किंगडम सिस्टम का ये था कि उसमें there was no difference between unicellular and multicellular organisms. यानी प्लांटे जो किंगडम है उसमें यूनिसेलुलर भी थे, मल्टीसेलुलर भी थे। एनिमेलिया जो किंगडम है उसमें यूनिसेलुलर भी थे, मल्टीसेलुलर भी थे, ठीक। तो हैकल ने बताया कि ये परेशानी है। उसने बताया है किंगडम, अ, प्लांटे में जो यूनिसेलुलर है, किंगडम एनिमेलिया में जो यूनिसेलुलर है, किंगडम एनिमेलिया के यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म बाकियों के साथ नहीं मिलते हैं जो उस किंगडम में है। किंगडम प्लांटे में जो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स हैं वो दूसरे प्लांट्स के साथ नहीं मिलते। इसने बताया किंगडम प्लांटे से यूनिसेलुलर निकालो, किंगडम एनिमेलिया से यूनिसेलुलर निकालो, नए किंगडम में डाल दो, उस किंगडम का नाम प्रोटिस्टा रख दो, ठीक है। तो प्रोटिस्टा जो है ना, इसको दो तरह से ऑर्गेनिजम्स मिल गई। कुछ ऑर्गेनिजम्स इसको मिल गए किंगडम प्लांटे से, याद रखिए, और कुछ ऑर्गेनिजम्स इसको मिल गए किंगडम, शाबाश कर सकता वहीं, किंगडम एनिमेलिया से। कुछ ऑर्गेनिजम्स इसको मिल गए किंगडम प्लांटे से, कुछ ऑर्गेनिजम्स इसको मिल गए किंगडम एनिमेलिया से। अब प्लांटे से इसको कौन कौन मिला, ठीक है, एक मिल गया इसको बेटा क्लोरेला, ठीक है, और दूसरा मिल गया इसको क्लेमाइडोमोनास। ये यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स किंगडम प्लांटे में थे, इनको निकाला गया, किधर डाला गया बताओ? प्रोटिस्टा में। एनिमेलिया से भी दो मिल गई, एक अमीबा और दूसरा, शाबाश आपको पता होगा, पैरामीशियम। इन दोनों का इतना याराना है कि अगर मैं आपको अमीबा बताऊं तो पैरामीशियम खुद जहन में आता है। हाँ, जैसे मैं एनेबीना बताऊं तो नॉस्टॉक खुद जहन में आता है। ये जोड़ी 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 है ना, ये बड़े खतरनाक जोड़े हैं, ठीक है। चलिए बेटा अब देख लीजिए, इन दो को निकाला गया, किंगडम प्रोटिस्टा में डाल दिया। अब समझे क्वेश्चन, ये बता रहा है chlorella and amoeba were always present in kingdom Protista. Chlorella and amoeba क्या ये हमेशा किंगडम प्रोटिस्टा में थे? नहीं थे, ये तो बाद में डाले गए इसमें। क्लियर, शाबाश, ये खत्म, गलत ऑप्शन, ठीक है। हमें दिखाना है कि सही ऑप्शन क्या है। Chlorella was always present in kingdom Protista and amoeba was added later. ये बता रहा है क्लोरेला हमेशा इसमें था, अमीबा बाद में, ये इसको भी एक बहुत बड़ा क्रॉस मार दो, पहले कोई नहीं था प्रेजेंट। अब ये क्या बता रहा है, amoeba was always present in kingdom Protista, amoeba पहले से था, बाद में क्लोरेला आ गया, ये भी गलत, ठीक है।
Chlorella and amoeba were not always present in the kingdom Protista. Chlorella और अमीबा जो है ये हमेशा किंगडम प्रोटिस्टा में नहीं थे, ये सही ऑप्शन है, ये बाद में ऐड हो गई, तो ये वाला ऑप्शन जो इसका है सही ऑप्शन है। ठीक है, क्या बताऊं आपको कितने हीरे हैं ये क्वेश्चन आपके लिए। अगर आप इनको प्रैक्टिस करोगे, अगर इस तरह से आप प्रैक्टिस करोगे, अगर आप इनको अच्छे तरह से पढ़ोगे, मैं ये बताऊं जिसको मेरे क्वेश्चन में से 90% या इससे ज्यादा सारे के सारे क्वेश्चंस खुद आते हैं ना, उसको NEET में भी सारे क्वेश्चंस खुद आ जाएंगे। याद रखना, लिख के रखना मेरी बात को, ठीक, इधर लिख के रखना, जिसको ये खुद आते हैं ना, ठीक, मैं डिस्कस करता हूं, पहले क्वेश्चन बोर्ड पे आ जाता है, जिसको जल्दी समझ में आ जाता है और पता होता है ऑप्शन क्या है, वो लिख के रखे बॉटनी में इसका एक भी क्वेश्चन कट होने वाला, एक भी मा-, मार्क्स कट होने वाला नहीं है। ठीक, जिसको थोड़ी सी परेशानी है वो बहुत ज़्यादा मेहनत करे और मेहनत करे, ठीक है, इंशाल्लाह जल्दी हम आपको आपके नाम के आगे इंशाल्लाह ये देखेंगे। ठीक है, आपके गले में आप स्टेथोस्कोप मुझे बनाना नहीं आएगा, कुछ उल्टा पुल्टा बनेगा, चलिए छोड़ दे, चले बेटा next, consider the following statements. फिर से इन स्टेटमेंट्स को देख लें। Bacteria are simple in structure and complex in behaviour. Bacteria are simple in structure and, देखिए एक, एक इंपॉर्टेंट चीज, जब भी आपको स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आएगा और जब भी स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन में यह लिखा होगा कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स, इसका मतलब है आपको पहले कुछ स्टेटमेंट्स दिए हैं वो आपको पढ़ने हैं। मैं कहता हूं आपको सिर्फ पढ़ने नहीं है। देखो गलती क्या होती है, आपको ये वाले क्वेश्चंस गलत क्यों हो जाते हैं, आप पहले पढ़ते हैं, मैं बोलता हूं पढ़ते थे हैं ही आप, जब आपने पढ़ ही लिया तो उसके साथ लिख के रखो whether the statement is correct और नॉट, आपका टाइम बहुत ज्यादा बचेगा, फिर से रिवाइज नहीं करना पड़ेगा। ठीक, सो फॉर एग्जांपल पहला स्टेटमेंट क्या है, bacteria are simple in structure and complex in behaviour, इधर लिख लो ये करेक्ट है, ठीक, हालांकि आपको अभी चूज नहीं करना, आपको बाद में चूज कर, लेकिन लिख के रखो। आपने ये काम पूरा मुकम्मल कर दिया, आपने टिक नहीं मार लिया, फिर इधर ये वाले ऑप्शन देख लिए, फिर से आपको पढ़ना पड़ता है कि मैंने क्या पढ़ा था, सही है ये गलत है। ठीक, चलिए दूसरा, bacteria are both phototrophic and chemotrophic. Bacteria are both phototrophic and chemo, इस चीज को मैं समझा दिया अभी पीछे पूरी तरह से समझा दिया था मोनेरा में, फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया भी होते हैं, कीमोसिंथेटिक बैक्टीरिया भी होते हैं, सही है। Vast majority of bacteria are autotrophs, गलत है, मैं पहले ही समझा दिया था आपको। वास्ट मेजॉरिटी ऑफ बैक्टीरिया जो है वो क्या है, हेटेरोट्रॉफ्स। ये क्वेश्चन एक बार NEET में इसी तरह से आया है, वास्ट मेजॉरिटी ऑफ बैक्टीरिया क्या है, वो हेटेरोट्रॉफ्स है, तो ये गलत है। अब मुझे बताओ, अब आपको कुछ ऑप्शन देखना नहीं है, आपको सिर्फ देखना है ये दो सही है ये गलत है। ठीक, तो मैं बताऊंगा all the statements are true गलत, <coughs> all the statements are false गलत, ओनली स्टेटमेंट 1 इज फॉल्स गलत, ओनली स्टेटमेंट 3 इज फॉल्स, हाँ ये वाला सही है। कितना आसान हो गया। तो जब भी स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आ जाए तो पहले ही इसको लिख के रखो whether it is correct और नॉट, जो बाद में आपको डिसाइड करना पड़ेगा वो पहले ही डिसाइड कर दो खुद। समझ में आ रही बात? पढ़ते तो हैं ही आप, कोई टेंशन नहीं है। चलिए बेटा नेक्स्ट, <coughs> यही है ना, हाँ 38 क्वेश्चन आया, एक मिनट, ये 38 था, हाँ ये 39 है। Consider the following statements about mycoplasma. Mycoplasma के रिगार्ड आपको कुछ स्टेटमेंट्स दिए हुए हैं, चार स्टेटमेंट्स दिए हैं। फिर से वही चीज बताऊं, फिर से वही चीज बताऊं, जो स्टेटमेंट पढ़ोगे उधर ही लिख के रखो करेक्ट है या नहीं। पहला, organisms that completely lack cell wall. Mycoplasma are organisms that completely lack cell wall. ठीक है बेटा, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, उनमें सेल वॉल नहीं होता। याद रखें माइकोप्लाज्मा पूरे किंगडम मोनेरा में, माइकोप्लाज्मा, माइकोप्लाज्मा जो है ये पूरे किंगडम मोनेरा में एक एक्सेप्शन है। ये पूरे किंगडम मोनेरा में it is exception in kingdom Monera. Why? क्योंकि किंगडम मोनेरा में सारे ऑर्गेनिज्म जो बैक्टीरिया है उनको सेल वॉल है, लेकिन mycoplasma is the only member in kingdom Monera जिसके पास सेल वॉल नहीं है। ठीक है, तो ये सही ऑप्शन है, <coughs> सही है। Smallest known living cells, yes these are smallest known living cells, इनको बोलते हैं पीपीएलओ, प्लूरोन्यूमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म्स। दुनिया में सबसे छोटे लिविंग ऑर्गेनिज्म्स है ये। वायरसेस इससे छोटे हैं लेकिन they are not truly living. ठीक, can survive without oxygen, yes oxygen की जरूरत नहीं है, ऑक्सीजन के बगैर भी रह सकते हैं। ठीक, और पैथोजेनिक इन प्लांट्स ओनली, ये गलत है। देखो माइकोप्लाज्मा जो है ये एनिमल्स में ज्यादा पैथोजेनिक होते हैं, ठीक है, ये एनिमल्स में निमोनिया कॉज करते हैं, that's why they are called pleuropneumonia like organisms. ये गलत स्टेटमेंट। अब बताइए, तीन स्टेटमेंट सही, एक स्टेटमेंट गलत। ऑप्शन देख लीजिए, ठक करके आपको, आपको इध-, इधर नजर आ जाएगी। Only statement 4 is false, only statement 4 is false, बाकी सबके सब ठीक है। हो गया मसला हल। कितना आसान है स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस को इस तरह से सॉल्व करना। चलिए बेटा, और ये वो, वो वाले स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस हैं, हाँ कौन से वाले, देख ले देख ले देख ले, कोई भी किताब आपके घर में है, क्वेश्चन उधर से नहीं निकलने वाला है। नई कॉम्बिनेशन है, नई कॉम्बिनेशन में आप अच्छी तरह से ट्राई, आपकी ट्राई अच्छी तरह से NEET के लिए होती है। आप ओल्ड बुक से वही क्वेश्चन पढ़ते हैं जो हजार बार ट्राई किया, हजार बार ट्राई किया, हजार बार ट्राई किया, वो भी सही है, लेकिन NEET में चूंकि नई कॉम्बिनेशन होती है तो नई कॉम्बिनेशन की ओर जब तक आप एक्सपोज नहीं हो जाएंगे क्वेश्चंस में, तब तक आप NEET को अच्छी तरह से ये समझो कि आप उस लेवल पे नहीं आ गए। चलिए बेटा next, consider the following statements about phycomycetes. <coughs> Phycomycetes के रिगार्डिंग कुछ स्टेटमेंट्स दिए हुए हैं। चलिए बेटा, हाँ, asexual reproduction takes place by zoospores. Asexual reproduction takes place by zoospores, non-motile and aplanospores motile. सही कि गलत? क्या है, सही है कि गलत? हम्म, ये बेटा है गलत। क्यों?
एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन बिल्कुल जूस्पोर से होती है और एप्लानोस्पोर से होती है, इसमें कोई शक? लेकिन जूस्पोर्स नॉन मोटाइल नहीं होते हैं, वो मोटाइल होते हैं, और एप्लानोस्पोर मोटाइल नहीं होते, ये नॉन मोटाइल होते हैं। तो इस स्टेटमेंट में जूस्पोर्स को नॉन मोटाइल लिखा है और एप्लानोस्पोर्स को मोटाइल लिखा है। समझ में आ रही बात? इसलिए गलत हो गया। Asexual spores are endogenously produced in sporangium, सही। स्पोरेंजियम ये है, जब अंदर इस तरह से स्पोर्स बनेंगे इसको बोलेंगे एंडोजीनियसली प्रोड्यूस्ड, ठीक है। और अगर इस तरह से स्पोरेंजियम के बाहर स्पोर्स बनेंगे इसको बोलेंगे एक्सोजीनस प्रोडक्शन। तो एसेक्सुअल स्पोर्स फाइकोमाइसीट्स में एंडोजीनियसली प्रोड्यूस होते हैं inside sporangium. A zygospore is formed by fusion of two gametes. एक गैमीट दूसरा गैमीट जब ये मिलते हैं तो ये इस तरह से बेटा बनाते हैं जाइगोस्पोर। तो जाइगोस्पोर दो गैमीट्स की फ्यूजन से बनता है फाइकोमाइसीट्स में, ये भी सही है। तो अब सही कितने हैं? दो, two and three, one is false. क्या जाएगा? Only statement one is correct, गलत, वन तो गलत है ना। Only statement two and three are correct, सही, ये सही है ना। Only statement one and three are correct, गलत, क्योंकि थ्री तो सही है, सॉरी वन तो गलत है। All the statements are correct, ये भी गलत है। तो सही ऑप्शन ये वाला है two. Only statement two and three are correct, that means one is incorrect. चलिए बेटा next, select the incorrect statement. Directly incorrect statement को सिलेक्ट करना है। Select the incorrect statement. The protein coat in viruses is called capsid and is made up of smaller subunits called capsomers. सही कि गलत? सही। टीएमवी इस तरह से, टीएमवी में इस तरह से, what are these? These are capsomers, these are capsomers. बनाया होगा इस तरह से कभी स्ट्रक्चर आपने, <coughs> सिलेंड्रिकल होता है, ठीक है। इसके अंदर इस तरह से बेटा होता है आरएनए। ये जो कैप्सोमर्स है, these are capsomers, capsomers ये असल में आरएनए को हर साइड से क्या करते हैं, सराउंड करती है। <coughs> जैसे आपके पास पेन है, पेन के अंदर रिफिल होती है, रिफिल जो है that is genetic material. Plastic case जो है it is the capsid protein coat, लेकिन ये बना है छोटे छोटे सब यूनिट्स का, इनको बोलते हैं कैप्सोमर्स। टीएमवी में आपकी नॉलेज के लिए बता दूं, we are having <coughs> 2130 capsomers in TMV. चलिए स्टेटमेंट तो सही है, हमारा काम चला। <coughs> चलिए बेटा नेक्स्ट। अच्छा एक दूसरा, the analogous variant of BSE in humans is CJD. BSE क्या होता है? बीएसई एक होता है बीएसएफ, वो बॉर्डर पे होता है, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, ये बीएसई है। It is bovine स्पॉन्जिफॉर्म, हाँ हाँ याद आया होगा जिसने एनसीईआरटी पढ़ी होगी, बोवाइन स्पॉन्जिफॉर्म एन एनसेफेलोपैथी, ये एक डिजीज है, <coughs> ठीक है। प्रियॉन इन्फेक्शन से ये डिजीज होती है और प्रियॉन्स जो है वो यूजुअली डिग्रेड करते हैं न्यूरोनल टिश्यू को, इसको बोलते हैं मैड काउ डिजीज। गाय में लगती है तो गाय बेचारी पागल हो जाती है, इसको बोलते हैं बेटा मैड काउ डिजीज। अब अगर ह्यूमन बींग्स में यही डिजीज लग जाए, अगर कोई वैसी गाय का गोश्त खाए, ठीक, तो ह्यूमन बींग्स भी अल्लाह बचाए पागल हो सकते हैं। तो इसको ह्यूमन बींग्स में बोलेंगे मैड काउ डिजीज नहीं बोलेंगे, दूसरा नाम देना पड़ेगा। साइंटिफिकली भी इसका दूसरा नाम है। देखो एक तो लोकल नाम भी दूसरा लगेगा और साइंटिफिक नाम भी दूसरा, तो उसी को बोलते हैं एनालॉगस वेरिएंट। ह्यूमन बींग्स में इसको बोलते हैं बेटा सीजेडी, ठीक है, Creutzfeldt Jakob disease, Creutzfeldt Jakob disease human beings में इसको बोलते हैं, इसलिए ये भी सही है। Algae prepare food for fungi and fungi absorbs moisture for algae in lichen, सही है ना? हाँ। In viruses the protein coat is highly infectious, गलत है, गलत है, ये वाला गलत है। वायरसेस में प्रोटीन कोट इन्फेक्शियस नहीं होता है, only genetic material is infectious. Virus का प्रोटीन इन्फेक्शियस नहीं होता है, जेनेटिक मटेरियल इज इन्फेक्शियस, तो ये गलत है। हमें क्या सिलेक्ट करना है? सिलेक्ट द इनकरेक्ट स्टेटमेंट, ये आपका सही ऑप्शन होगा। चलिए बेटा आगे बढ़ लेते हैं। Select the incorrect statement with respect to ascomycetes. Ascomycetes के रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट्स दिए हैं आपको, इनकरेक्ट वाला स्टेटमेंट, जो गलत स्टेटमेंट है वही आपके लिए सही है, सिलेक्ट करना है उसको। Mycelium is branched and septate, बताया ना मैंने अभी। एस्कोमाइसीट में सेप्टेट माइसीलियम होता है, मैंने सिर्फ अभी आपको बताया था कि सिर्फ फाइकोमाइसीट में सेप्टेट नहीं है, तो एस्कोमाइसीट में सेप्टेट है, ब्रांचेड है। सेप्टेट और ब्रांचेड माइसीलियम इस तरह से होता है बेटा। <coughs> ये हो गया सेप्टेट माइसीलियम, सेप्टल वॉल्स मैंने इसको बीच बीच में लगा दिए, ये ब्रांचेस भी इसको हो गए, इधर से ब्रांचेस, तो बाद में इधर बनेगा बेटा क्या, इधर से फिर बाद में इस तरह से फ्रूटिंग बॉडीज बन सकती हैं, ये और एक फ्रूटिंग बॉडी, ये और एक फ्रूटिंग बॉडी। चलिए, तो branched and septate. Asexual spores are conidia produced exogenously on the special mycelium called conidiophores, called conidiophores. Asexual spores, asexual spores जो हैं उनको हम बोलते हैं कोनिडिया। वो इस तरह से बेटा बनते हैं, दे आर फॉर्म्ड एक्सोजीनियसली, बाहर से बनते हैं, स्पेशल माइसीलियम कोनिडियोफोर्स, ठीक है।
Say for example these are conidiophores, बाहर से बनते हैं, बिल्कुल ऐसा होता है। तो ये वाली ऑप्शन भी सही है। Conidia on germination produce mycelium, ये कोनिडिया जब निकलेंगे जर्मिनेट हो जाएंगे, फिर से माइसीलियम बनाएंगे, तो ये भी क्या है, सही है। हमें इनकरेक्ट वाला ये करना है ना। हाँ, sexual spores are ascospores which are produced exogenously in sac like asci, गलत। देखिए ये वाले स्पोर्स जो है ये कोनिडिया है, ये एसेक्सुअल स्पोर्स है, ये क्या है, ये एक्सोजीनियसली बाहर से बनते हैं। लेकिन सेक्सुअल स्पोर्स जो किस में होते हैं बेटा, सेक्सुअल स्पोर्स जो एस्कोमाइसीट्स में होते हैं वो एंडोजीनियसली बनते हैं, वो अंदर बनते हैं इस तरह से, ठीक है, in a sac like structure called ascus. ये एस्कस हो गया, इसके अंदर इस तरह से स्पोर्स बनते हैं। जब ये अंदर स्पोर्स बनेंगे तो इसको बेटा हम बोलेंगे एंडोजीनियसली फॉर्म्ड, ठीक। इधर क्या लिखा है, एक्सोजीनियसली, इसलिए ये वाला स्टेटमेंट गलत है, ठीक है, और यही आपका सही ऑप्शन बनेगा। चलिए बेटा next, select the incorrect statement about chrysophytes. Chrysophytes के रिलेटेड इनकरेक्ट स्टेटमेंट सिलेक्ट करना है। They are found in fresh water, chrysophytes के रिलेटेड इनकरेक्ट स्टेटमेंट सिलेक्ट करना है। पहला, they are found in fresh water as well as in marine environments, सही है, ये फ्रेश वाटर भी होते हैं, मैरीन भी होते हैं, ये माइक्रोस्कोपिक भी होते हैं, exactly they are microscopic, they float passively in water currents, what does that mean, ये भी सही है। पैसिव मूवमेंट एक होती है, एक होती है एक्टिव मूवमेंट। एक पैसिव मूवमेंट होती है, पैसिव मूवमेंट का मतलब है ये एक ऑर्गेनिज्म है, ये पेन, ये पानी में इस तरह से है, ठीक है। अब ये पानी में कहां जाएगा, ये खुद मूवमेंट नहीं कर सकता है, ये खुद मूवमेंट नहीं कर सकता है। अगर पानी का बहाव इस तरह से है, यहां से पानी इधर जाता है, तो ये पेन भी उसी के बहाव से चला जाएगा, जहां पानी जाएगा वहां पेन भी जाएगा, इसको बोलेंगे पैसिव मूवमेंट। इसका मतलब है अगर पानी इस तरह से आती है, ये इस तरह से वापस नहीं आ सकता, इसको बोलते हैं पैसिव मूवमेंट। जैसे हम लकड़ी डालते हैं पानी में तो वो कहाँ जाती है, जहां पानी जाएगा वो हम वो भी जाएगी। एक होती है एक्टिव मूवमेंट, जैसे आ, हमारी एक्टिव मूवमेंट होती है ह्यूमन बींग्स की, अगर पानी में हम तैरेंगे, अगर इधर से पानी नीचे जाता है हम वापस भी आ सकते हैं, this is called active movement, and active movement requires energy. समझ में आ रही बात? लेकिन हमारे पास जो क्राइसोफाइट्स होते हैं, क्राइसोफाइट्स जो है इनकी पैसिव मूवमेंट होते हैं, they float with the water currents, ठीक। Most of them are heterotrophic, ये गलत है। मोस्टली जो है ये क्या होते हैं, ये ऑटोट्रॉपिक होते हैं, तो ये गलत है। ये हिटेरोट्रॉपिक ज़्यादातर नहीं होते, ज़्यादातर ये ऑटोट्रॉपिक होते हैं, क्योंकि मैं आपको बताया था उधर these are, these are chief producers in oceans, अभी उधर पीछे मैंने ये चीज़ डिस्कस की, तो ये आपका सही ऑप्शन है, ये गलत है और आपको ये वाला सिलेक्ट करना है। चलिए next, consider the following statements about cyanobacteria. The colonies, their colonies are generally surrounded by gelatinous sheath. सही है, एग्जैक्टली सही है। इस तरह से बनाया था मैंने कॉलोनियल और फिलामेंटस फॉर्म्स ऑफ साइनोबैक्टीरिया, अभी पहले ही बनाया था। और इनके बाहर से बेटा इस तरह से होता है, Gelatinous sheath. They are surrounded outside by gelatinous sheath. ठीक है, तो ये सही है। They often form blooms in polluted water bodies. Polluted water bodies में ये बनाएँगे बेटा ब्लूम्स। क्या बनाएँगे? और उनको बेटा हम बोलते हैं एल्गल ब्लूम्स। क्या बोलते हैं? मोर स्पेशली इनको बोलते हैं एल्गल ब्लूम्स। आपने कभी-कभी देखा है कुछ बड़ी ड्रेन्स खुली होती हैं या ऐसा पानी होता है जिसमें बहुत ज़्यादा पोल्यूशन होता है, उसके ऊपर वो, आ, ग्रीन कलर की वो साड़ी जैसे लगती है और फिर, आ, पानी का कलर भी ग्रीनिश हो जाता है, बहुत ही हाईली पोल्यूटेड वो वाटर होता है, कंज्यूम नहीं करना चाहिए उसको, उनको बोलते हैं ब्लूम्स। ब्लूम्स भी बनाते हैं। ठीक है, सही हो गए दो। तीसरा, can fix atmospheric nitrogen in specialised cells called heterocysts. Yes, तो ये एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन जब ये इस तरह से कॉलोनीज बनाते हैं तो कोई सेल इसमें फंक्शन करेगी एज हेटेरोसिस्ट। ये वाली सेल जो है, let us suppose this cell is called heterocyst. Heterocyst में फिक्स होता है एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन, नाइट्रोजन फिक्सेशन। तो ये वाला ऑप्शन जो है ये भी सही है। ठीक है, are helpful in production of methane gas, ये गलत है, मीथेन गैस प्रोड्यूस नहीं करते हैं बेटा साइनोबैक्टीरिया। कितने सही हैं कितने गलत है? तीन सही हैं एक गलत है। हमें क्या बताना है? How many of the above statements are correct. हमारे पास करेक्ट स्टेटमेंट्स तीन है। क्लियर? नेक्स्ट, हाँ, अब हम आ गए, आ, क्या बोलते हैं इसको, मैट्रिक्स टाइप क्वेश्चंस पे। Now we have the matrix type questions. Question अच्छी तरह से देख ले। Match column A with column B and select the correct option. Match column A with column B and select the correct option. देख लीजिए बेटा करेक्ट ऑप्शन हमारे पास मोनिरा जो है, मोनिरा, इनका जो सेल वॉल है, इनका जो सेल वॉल है इसमें बेटा होते हैं पॉलीसैकेराइड्स। क्लियर? मोनिरा यानी बैक्टीरिया का सेल वॉल जो है it is made up of polysaccharides. Protista का सेल वॉल जो है कभी-कभी इनमें सिलिका होता है, they are embedded in silica, diatoms बता दिया मैंने। फंजाई जो है इनके सेल वॉल में काइटिन होता है और प्लांटे जो है इनके सेल वॉल में बेटा सेल्यूलोज होता है। ठीक है, सिंपल। अब मोनेरा को पॉलीसैकेराइड 3 आ जाएगा तो ए को 3 आ जाएगा, इधर भी इधर भी, अभी तक सही ऑप्शन। प्रोटिस्टा जो है इसमें सिलिका होता है यानी बी को 4 आएगा, इधर भी बी को 4, इधर भी। अभी तो ये दो ऑप्शन चल रहे हैं, इन दो के बीच में फाइट है। फंजाई को काइटिन आएगा 1, सी को 1 आ जाएगा, ये वाला सही ऑप्शन है। ठीक है, और डी जो प्लांट है इसको सेल्यूलोज आ जाएगा, this is the correct option. चलिए नेक्स्ट, Match column A with column B and select the correct option. फिर से, हाँ, फिर से बेटा कॉलम ए को कॉलम बी के साथ आपको क्या करना है, मैच करना है और करेक्ट ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। डाईएटोमेशियस अर्थ, डाईएटोमेशियस अर्थ कौन बनाते हैं, अभी बताया था, क्राइसोफाइट्स, ठीक है। टॉक्सिन्स कौन बेटा रिलीज करते हैं, डाई-, dinoflagellate. Say for example we have a dinoflagellate called Gonyaulax, it releases toxins, ठीक है। रेड टाइड्स भी बनाता है, टॉक्सिन भी रिलीज करता है, और those toxins जो है they may even kill the fishes और अदर मरीन एनिमल्स, ठीक है। एक डिजीज भी ह्यूमन बींग्स में होते हैं, उसको बोलते हैं पीएसपी, पैरालिटिक शेलफिश पॉइजनिंग। अगर हम वो वाली फिशेस खाएँगे जिन्होंने वो टॉक्सिन्स एक्यूमुलेट जिनकी बॉडी में हो गए हैं, जो देखो गो-, अ, गोनियोलेक्स जो है बेटा, फिर से बताऊँ, ये टॉक्सिन्स डालेगा, अगर इन टॉक्सिन्स को फिशेस कंज्यूम करेंगे तो ये टॉक्सिन्स फिशेस के बॉडी में एक्यूमुलेट हो जाएँगे, और अगर वो फिशेस को किसने खाया, ह्यूमन बींग्स ने खाया, तो ह्यूमन बींग्स में एक डिजीज हो सकती है, उसको बोलते हैं पीएसपी, पैरालिटिक शेलफिश पॉइजनिंग, और इससे बेजा, बेटा हो जाती है paralysis and it may even prove fatal, ठीक है। चलिए मैं भूल गया क्या बोलना था, टॉक्सिन्स डाइनोफ्लैजिलेट्स, because, uh, गोनियालेक्स जो है it is a dinoflagellate, dinoflagellate, ठीक है, प्रोड्यूस करते हैं। चलिए पेलिकल, पेलिकल जो है बेटा ये, अ, पेलिकल होता है स्लाइम, सॉरी यूग्लिनोइड्स में, और स्पोर्स प्रोड्यूस करते हैं स्लाइम मोल्ड्स। अब जरा मैच कर लीजिए, ए के, ए के साथ आ जाएगा थ्री, ए के साथ थ्री, ए के साथ थ्री, ये दो कंटिन्यू चलेंगे। टॉक्सिन्स बी के साथ वन आ जाएगा, बी के साथ वन आ जाएगा, देख लीजिए ये वाला ऑप्शन आ गया। फिर पे-, पेलिकल जो है यूग्लिनोइड्स हैं फोर और स्पोर्स जो है स्लाइम मोल्ड्स हैं टू, ठीक, क्लियर, सही option. Next matrix type question, match column A with column B and select the correct option. Amoeboid protozoans, amoeboid protozoans में आ जाएगा एंटीअमीबा, हाँ है ना। फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोन्स, फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोन्स में आपका आ जाएगा बेटा पैरामीशियम, बस एक मिनट सॉरी, अमीबाइड प्रोटोजोन्स जो है इसमें आ जाएगा आपका एंटीअमीबा, इट इज क्लियर। और फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोन्स जो है इसकी एग्जांपल है हमारे पास ट्राइपेनोसोमा, ठीक है। सीलिएटेड प्रोटोजोन्स जो है इसमें आ जाएगा पैरामीशियम, क्योंकि पैरामीशियम में सीलिया होते हैं, दिखाया था मैं आपको। ये पैरामीशियम अगर है इस तरह से तो इसकी बॉडी पे इस तरह से सीलिया होते हैं, ठीक, सीलिया होते हैं इस तरह से, ठीक, सीलिएटेड। और स्पोरोजोन्स जो है ये इन्फेक्शस होते हैं, प्लाज्मोडियम, मलेरियल प्लाज्मोडियम इसमें आ जाएगा। अब जरा मैच कर लीजिए, अमीबाइड प्रोटोजोन्स का एंटी अमीबा टू आ जाएगा, ए को टू, ए को टू, ये दोनों ऑप्शन अभी चल रही है। फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोन्स को मैं बताया ट्राइपेनोसोमा आ जाएगा फोर, इसको भी फोर, इसको भी फोर चल रहा है। सीलिएटेड प्रोटोजोन्स पैरामीशियम वन आ जाएगा सी को, और स्पोरोजोन्स जो है इसको आ जाएगा प्लाज्मोडियम थ्री, तो ये वाला सही ऑप्शन है इसका। क्लियर? हाँ, next, match column A with column B and select the correct option. Ustilago जो है, उस्टिलेगो, ये बेटा मैं पहले ही आपको बताया था, ये बेसिडियोमाइसीट्स में आता है। यूस्टिलेगो जो है, उस्टिलेगो, ये आता है बेटा आपको बेसिडियोमाइसीट्स में, ये बेसिडियोमाइसीट्स में आता है यूस्टिलेगो, ठीक है। इसके बाद आपका आ जाएगा बेटा, आ, इसके बाद ट्राइकोडर्मा, ट्राइकोडर्मा जो है ये आ जाएगा बेटा आपका ड्यूटेरोमाइसीट्स में। और इसके बाद एस्परजिलस जो है ये आता है बेटा एस्कोमाइसीट्स में। एल्बुगो जो है ये फाइकोमाइसीट्स में आता है, जो पैरासिटिक फंजाई है। जरा मैच तो कर लीजिए आप। ए को आ जाएगा थ्री, ए को आ जाएगा थ्री, ए को आ जाएगा थ्री, ये दो ऑप्शंस। ट्राइकोडर्मा जो है इसको ड्यूटेरोमाइसीट्स आ जाएगा, दैट इज बी को आ जाएगा वन, बी को वन, बी को फोर, तो ये सही ऑप्शन। आप NEET में चाहें तो इतना भी कर सकते हैं, उसके बाद सब सही होगा, लेकिन इधर मैं बताऊंगा। एस्परजिलस के साथ हमने एस्कोमाइसीट्स लिखा, सी के साथ टू आ जाएगा और एल्बुगो के साथ फोर आ जाएगा, ये सही ऑप्शन होगा इसका। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट चलिए बेटा, match column A with column B and select the correct option. Match column A with column B and select the correct option. Viruses जो हैं ये बैक्टीरिया को भी इन्फेक्ट करते हैं, bacteriophages, those are viruses which infect bacteria. Then देखिए, वायरसेस जो हैं they can infect bacteria. And then we have viroids. Viroids जो हैं ये प्लांट्स को बेटा इन्फेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि वायरॉइड एक प्लांट डिजीज काज करता है, we call that potato spindle tuber disease. Potato spindle, potato इस तरह से बनता है, स्पिंडल शेप, इसका कोई मार्केट वैल्यू नहीं रहता है, खत्म हो जाता है बेचारा, ठीक है। ये वायरॉइड से होता है, पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर वायरॉइड। तो वायरॉइड जो है इन्फेक्ट कर सकते हैं प्लांट्स को। प्रियॉन्स, प्रियॉन्स जो हैं ये बेटा इन्फेक्ट करेंगे एनिमल्स को। अभी बताया था आपको प्रियॉन इन्फेक्शन, सीजेडी और mad cow disease. Then we have lichens. Lichens जो है these are mutually beneficial. Lichens में दोनों को बेनिफिट होता है, एल्गी को भी फंजाई को भी। तो अब जरा देख लीजिए, ए को आ जाएगा थ्री, ए को थ्री, ए को थ्री, ए को थ्री, तीन ऑप्शन चल रहे हैं अभी। बी जो है इसको आ जाएगा फोर, बी को फोर, बी को फोर, चलो एक तो कट होगी, दो चल रही है, ठीक है। सी को टू आ जाएगा, सी को टू आ जाएगा ये वाला, और डी जो है लाइकन्स को वन आ जाएगा, ये करेक्ट ऑप्शन होगा इसका, ठीक है, हो गया। हाँ, now the last portion, last portion में कुछ क्वेश्चंस होंगे अभी, असर्शन रीजन टाइप क्वेश्चंस, ठीक है बेटा, assertion and reason type questions. <coughs> चलिए assertion and reason type questions देखिए बेटा, असर्शन सबसे पहले हम देखेंगे क्वेश्चन 50 का assertion. The two kingdom classification used for a long time was found to, uh, was found inadequate. Two kingdom classification जो है बहुत टाइम तक इसको इस्तेमाल किया गया और बाद में बताया गया कि इट वाज फाउंड इनएडिक्वेट, ये सही नहीं थी, ठीक है। रीजन क्यों इनएडिक्वेट थी? It does not differentiate between unicellular and multicellular organisms. It does not differentiate between unicellular and multicellular organisms. क्या ये रीजन सही है? बताइए। असर्शन क्या बता रहा है? एक मिनट, हाँ देख लीजिए, टू किंगडम क्लासिफिकेशन जो है it was used for a long time and it was found inadequate, ये इनएडिक्वेट थी two kingdom classification. <coughs> Why two kingdom classification was inadequate? It does not differentiate between unicellular and multicellular organisms. ठीक, सही है। टू किंगडम क्लासिफिकेशन में मैं आपको बता दिया, टू किंगडम क्लासिफिकेशन में क्या बता दिया आपको, हमने बताया किंगडम प्लांटे और किंगडम एनिमेलिया। किंगडम एनिमेलिया जो है ये दोनों में क्या हो गया, इधर भी यूनिसेलुलर भी थे, मल्टीसेलुलर भी थे, इधर भी यूनिसेलुलर भी थे और मल्टीसेलुलर भी थे, दोनों में दोनों दोनों थे ना, ठीक। तो यूनिसेलुलर अलग होने चाहिए थे जो नहीं है, तो ये सही ऑप्शन है, इसका रीजन सही है। तो आप बताइए, assertion is true and reason is false, गलत। Assertion is true and reason is true, गलत। Assertion is false, false and reason is true, गलत। Both assertion and reason are true and reason is the correct explanation of assertion, सही है ना। Both assertion and reason are true but reason is not the correct explanation, ये गलत है, ठीक है, तो सही ऑप्शन वो है। चलिए बेटा next, assertion, five kingdom classification brought together organisms which in earlier classification were placed in different kingdoms.
फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में कुछ ऑर्गेनिजम्स ऐसे हैं, आ, एक ही से फॉर एग्जांपल किंगडम प्रोटिस्टा की एग्जांपल मैं दे दिया आपको अभी पीछे, है ना। किंगडम प्रोटिस्टा में हमारे पास आ गया क्लोरेला, आ गया कि नहीं आ गया? मैं पूरी तरह से ये समझाया। हमें आ गया क्लेमाइडोमोनास, क्लेमाइडोमोनास, ठीक है। हमें आ गया बेटा इसमें अमीबा, ठीक। हमें बेटा आ गया इसमें पैरामीशियम, आ गया कि नहीं पैरामीशियम। ये दो पहले एनिमेलिया में थे, एनिमेलिया में थे, है कि नहीं? मैं बता दिया आपको ये सारा। ये दो पहले बेटा किंगडम प्लांटे में थे, अब ये सब के सब किसमें आ गए? किंगडम प्रोटिस्टा में। वही बता रहा है, five kingdom classification brought together organisms which are earlier, which in earlier classifications were placed in different kingdom. सही है ना? सही है। This happened because the criteria for classification was changed. ये, ये क्यों हो गया? अगर अभी तक हमारे पास chlorella, Chlamydomonas, amoeba and paramecium अलग अलग किंगडम में थे, उधर से क्यों निकले ये और किंगडम प्रोटिस्टा में आ गए? क्योंकि हमने क्राइटेरिया चेंज कर दिया। When the criteria is changed, classification gets changed. Say for example, अगर हमारे पास 30 बच्चों का ग्रुप है, अगर मैं इनको तीन क्लासेस बनाऊं, class A, class B, class C, ठीक, और अगर मैं ये क्लासेस बनाऊं on the base of height, तो क्लास ए में मुझे आएंगे, आ जाएंगे सबसे टाल बच्चे, क्लास बी में आ जाएंगे मीडियम साइज, ठीक है बेटा, और क्लास सी में आ जाएंगे शॉर्ट। मैंने बनाया ये on the base of height. और अगर मैं आप क्लासिफिकेशन के बेसिस को चेंज कर दूं, अगर मैं क्लासिफाई इनको करूं on the base of IQ, कौन कितना इंटेलिजेंट है, तो ए में हो सकता है, ए में हमारे पास आ जाएंगे most intelligent, most intelligent, B में आ जाएंगे बेटा मीडियम और एवरेज स्टूडेंट्स, और सी में आ जाएंगे डल। अब देख लीजिए, अभी सी में आया था शॉर्ट, इधर जब मैंने हाइट के बेस पे इनको क्या किया था क्लासिफाई, तो सी में मैंने छोटे बच्चों को डाला था। बच्चा छोटा होगा लेकिन अगर उसका आईक्यू तेज था वो इधर किस में जाएगा, ए में जाएगा। तो इसका मतलब है जब मैं बेसिस चेंज करता हूं तो क्लासिफिकेशन चेंज हो जाता है। तो इसका मतलब है ये इसका सही रीजन है। तो देख लीजिए, assertion is true and reason is false, गलत। Assertion is false and reason is true, गलत। Both assertion and reason are correct, both assertion and reason are true and reason is the correct explanation of assertion, सही, यही वाला ऑप्शन इसका सही है। Both assertion and reason are true but reason is not the correct explanation of assertion, ठीक है बेटा। तो ये सही ऑप्शन इसका जो है that is option number 3। चलिए बेटा next 52, assertion boundaries of kingdom Protista are not well defined. Kingdom Protista की बाउंड्रीज जो है they are not well defined, सही है। किंगडम प्रोटिस्टा ये है, इसकी बाउंड्रीज जो है they are not well defined, यानी अगर इधर कोई ऑर्गेनिज्म है, ऑर्गेनिज्म ए, ठीक, पहले देखेंगे reason. What may be a photosynthetic protistan to one biologist may be a plant to another. देखिए अगर एक साइंटिस्ट है वो इस ऑर्गेनिज्म को पढ़ता है, ये किंगडम प्रोटिस्टा में है, और इसको लगता है कि ये ऑर्गेनिज्म जो है it is a protistan, तो वो इसको प्रोटिस्टा में ही रखेगा।
इधर से एक साइंटिस्ट आया था, उसने इसको पढ़ा, उसको लगा कि इसके सारे कैरेक्टर्स किंगडम प्रोटिस्टा के साथ मिलते हैं तो किंगडम प्रोटिस्टा में रखेगा। अब दूसरा साइंटिस्ट आया, वो भी इसी ऑर्गेनिज्म को पढ़ता है, लेकिन इसको लगता है कि ये असल में फोटोसिंथेटिक प्लांट है, तो वो इसको इस किंगडम से बाहर निकालेगा और ए को किधर डालेगा बताओ, ए को प्लांटे में डाल दिया। अब मुझे बताओ क्या ए प्लांटे में आएगा या प्रोटिस्टा में आएगा? इसके लिए कोई बाउंड्री डिफाइन नहीं है। कोई इसको बताता है ये प्रोटिस्टन है, लेकिन दूसरा इसको बताता है ये प्लांट है। अच्छा, दूसरा क्यों बताता है ये प्लांट है, उसको क्या परेशानी है? उसको परेशानी यह है कि इसके कैरेक्टर्स बहुत सारे प्लांट्स के साथ भी मिलते हैं और इसके कैरेक्टर्स बहुत सारे प्रोटिस्टा के साथ भी मिलते हैं। तो ये इसका सही एक्सप्लेनेशन है। फिर से बताएंगे, both assertion and reason are true and reason is the correct explanation of assertion. फिर से बेटा ये आ जाएगा इसका, ठीक है, बाकी नहीं आ जाएंगे, ठीक। Next assertion, archaebacteria can survive in extreme climatic conditions और एक्सट्रीम कंडीशंस। आर्कीबैक्टीरिया सर्वाइव करेंगे एक्सट्रीम क्लाइमेटिक कंडीशंस में। रीजन बता रहा है archaebacteria differs from eubacteria in having a different cell wall structure. ये एग्जैक्टली यही चीज है। देखिए आर्कीबैक्टीरिया में हमारे पास डिफरेंट सेल वॉल स्ट्रक्चर होता है, ठीक। सेल वॉल में हमारे पास इस तरह से बेटा म्यूरामिक एसिड होता है, एस प्रोटीन्स इस तरह से होती है, ठीक है। और ये वाला ये स्ट्रक्चर जो सेल वॉल का है ये यूबैक्टीरिया में नहीं होता है। एंड आपके एनसीईआरटी ने लिखा है it is only because of this feature, difference in cell wall, archaebacteria can survive in extreme climatic condition. तो ये एग्जैक्ट रीजन इसका यही है। तो हम फिर से लिखेंगे both assertion and reason are true and reason is the correct explanation of assertion. फिर से बेटा ये आ जाएगा इसका, ठीक है। चलिए <clears throat> next assertion, the walls of diatoms are indestructible. मैं आपको पहले ही बताया डायटम्स की वॉल्स में बेटा होता है silica, that is why they are indestructible. तो असर्शन तो सही हो गया, ठीक है। Diatoms have left behind large amount of cell wall in their habitat, ये भी सही है। यानी कि स्टेटमेंट तो ये ठीक है, डायटम्स जो है they have left behind large amount of cell wall deposits in their habitat, लेकिन ये स्टेटमेंट इस असर्शन को एक्सप्लेन नहीं करता है। देखिए स्टेटमेंट तो सही है, डायटम्स डायटोमेशियस अर्थ बनाते हैं, ये सही है, लेकिन इसलिए डायटम्स का सेल वॉल इंडिस्ट्रक्टिबल नहीं होता। इसका असल रीजन था डायटम्स का सेल वॉल इसलिए इंडिस्ट्रक्टिबल होता है क्योंकि उनके सेल वॉल जो है they are embedded with silica, लेकिन वो नहीं दिया है। इसका मतलब है हम बोलेंगे असर्शन एंड रीजन जो है ये दोनों सही है, but reason is not the correct explanation of assertion. हत आराम से क्या परेशानी है, चलो ठीक है। देखिए बेटा both assertion and reason are true but reason is not the correct explanation of assertion, ये सही। फिर से मैं बताऊं क्या है, डायटम्स जो है इनके सेल वॉल्स क्या है बेटा, इनडिस्ट्रक्टिबल। क्यों इनडिस्ट्रक्टिबल है? क्योंकि इनमें सिलिका होता है। क्या वो रीजन है? नहीं है। अच्छा जो रीजन दिया है क्या वो गलत स्टेटमेंट है? नहीं, ये सही है, लेकिन इस असर्शन को एक्सप्लेन नहीं करता है। तो हम लिखेंगे both assertion and reason are true but reason is not the correct explanation of assertion. बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए बेटा ये वाला मेरे ख्याल से लास्ट क्वेश्चन होगा आज सेशन का, लास्ट क्वेश्चन होगा। हाँ, 55 क्वेश्चंस बताया था पहले। चलिए assertion reason, viruses are not truly living. मैं अभी पहले आपको बताया था कि स्मॉलेस्ट नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म है पीपीएलओ, जिसको हमने बताया था माइकोप्लाज्मा, प्लूरोनिमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म्स। अच्छा, वायरसेस क्यों नहीं? वायरसेस तो उससे छोटी भी हैं। हम बोलते हैं वायरसेस जो हैं they are not truly living, ये पूरी तरह से लिविंग वायरसेस को हम नहीं बोल सकते हैं कि they are purely living. Why, क्यों नहीं बोल सकते? रीजन क्या है? Viruses do not have a complete cell structure. अच्छा, लिविंग किसको बोलेंगे? लिविंग किसको बोलेंगे? ये मसला है ना, ठीक है। लिविंग, लिविंग बोलेंगे इसको जिसको कम से कम किसका स्ट्रक्चर हो, सेल का स्ट्रक्चर हो, क्योंकि सेल जो है it is the basic structural and functional unit of life. मैं लिखूंगा बेटा it is the basic unit of life. तो लाइफ को हम डिफाइन ही कहां से करेंगे? कम से कम ऑर्गेनिज्म के पास एक सेल हो, हम इसको बोलेंगे लिविंग। वायरस के पास होती है सेल, क्या बताया मैंने वायरस के पास क्या होता है? प्रोटीन कोट, और अंदर क्या होता है? जेनेटिक मटेरियल। अब दो ही चीजें हैं, प्रोटीन कोट है, जेनेटिक मटेरियल है। क्या सारे सेल स्ट्रक्चर्स हैं? क्या राइबोसोम्स हैं? क्या बाकी चीजें हैं? माइटोकॉन्ड्रिया है? क्या बाकी चीजें हैं जो सेल में होती है? न्यूक्लियस है, बाकी सब कुछ है? कुछ नहीं है। इसमें प्रोटीन होता है और जेनेटिक मटेरियल होता है। तो वायरसेस को इसीलिए हम लिविंग नहीं बोलते हैं क्योंकि इसको कंप्लीट सेल स्ट्रक्चर नहीं होता है। तो हम बोलेंगे ये रीजन जो है it is the correct explanation of assertion. Both assertion and reason are true and reason is the correct explanation of assertion. ठीक है बेटा, तो इसके साथ हमारा आज का सेशन हो गया खत्म। ठीक है, तो इन क्वेश्चंस को फिर से एक बार ट्राई कर लीजिए, फिर से इस आप, आ, इस वीडियो को देख सकते हैं, अगर कहीं पे आपको लग रहा है दो तीन बार देख लीजिए, सब इंशाल्लाह क्लियर हो जाएगा। ठीक है, मिलते हैं आपको नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।